हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ maths का NCERT बुक से chapter number one real numbers. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे क्या, देखिए two very important properties of positive integers. Positive integers का दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी पढ़ने वाले हैं। अब कुछ को पॉजिटिव इंटीजर्स का मतलब पता नहीं होगा तो उनके लिए जल्दी से रिकैप करते हैं। अगर हम यहाँ पे नेचुरल नंबर्स लिखे वन टू थ्री फोर और चलते चला जाए तो इन सबको बोलते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। ठीक है, और इसी तरीके से यहाँ पे नेगेटिव इंटीजर्स भी होता है, minus one, minus two, minus three, ऐसे चलते चले जाएंगे। ये सबको बोलते हैं नेगेटिव इंटीजर्स। और बीच में आता है जीरो, इन सभी को मिला के क्या बोलते हैं, इंटीजर्स बोलते हैं। समझे इतना? तो इस चैप्टर में हमें ये जो पॉजिटिव इंटीजर्स है इनका दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। ठीक है, वो दोनों प्रॉपर्टी क्या है, तो ये रहे। पहला प्रॉपर्टी है जिसको बोलते हैं Euclid Division Algorithm या फिर Euclid Division Lemma, और दूसरा प्रॉपर्टी है the fundamental theorem of arithmetic. पहला प्रॉपर्टी समझेंगे, इसका मतलब क्या है क्या नहीं है, और साथ साथ इसका एप्लीकेशन देखेंगे। Euclid Division Algorithm को यूज़ करके हम लोग क्या निकालना सीखेंगे, एचसीएफ निकालना सीखेंगे ऑफ टू पॉजिटिव इंटीजर्स। समझ गए? और जो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक है इसका मीनिंग समझेंगे हम, और साथ साथ इसका भी क्या करेंगे, एप्लीकेशन देखेंगे। एप्लीकेशन इसका दो देखना है हमें। सबसे पहले हम लोग इस फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक को यूज़ करके क्या करेंगे, इररेशनलिटी प्रूफ करेंगे। आपने क्लास नाइन में पढ़ा होगा कि ऐसा नंबर जिसका रूट नहीं निकलता है, जैसे कि रूट टू हो गया, root three, root five, root six, root seven, ये सब इरेशनल नंबर होते हैं। तो ये सब इरेशनल नंबर क्यों होते हैं, इसको हम लोग प्रूफ करेंगे इस चैप्टर में with the help of this theorem, the fundamental theorem of arithmetic. ठीक है, ये पहला एप्लीकेशन देखेंगे और साथ ही साथ दूसरा एप्लीकेशन देखेंगे कि हम लोग किसी भी फ्रैक्शन को देख के बता सकते हैं कि वो टर्मिनेटिंग होगा उसका डेसिमल एक्सपेंशन कि नॉन टर्मिनेटिंग होगा। अब ये टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग क्या है थोड़ी देर में समझ लेंगे, फिलहाल आप सिर्फ इतना समझ के रखिए कि फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक का दो एप्लीकेशन हमें देखना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Euclid Division Algorithm से, पहला जो प्रॉपर्टी है उससे। तो ये है पहला सेक्शन यहाँ पे दिया गया है Euclid Division Lemma के बारे में। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल से समझाया गया है, हम लोग डायरेक्टली आते हैं न्यूमेरिकल एग्जाम्पल पे। ये देखिए, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। In order to get a feel for what Euclid Division Lemma, ये लेमा वर्ड का मतलब क्या है सब समझेंगे अभी। Consider the following pair of integers. आप ये दो इस, इसको क्या बोलते हैं, पेयर ऑफ इंटीजर बोलते हैं। पेयर मतलब जोड़ा, इंटीजर्स का जोड़ा है। और कैसा इंटीजर है ये, पॉजिटिव इंटीजर्स है। ठीक है, तो आप इन पॉजिटिव पेयर ऑफ इंटीजर्स को देखें और देखने के बाद हम यहाँ पे एक चीज़ लिख सकते हैं। देखिए 17 को हम क्या कर सकते हैं, अगर हम 16 से डिवाइड कर दें इसको, सॉरी 6 से डिवाइड कर दें 17 को, तो क्या आएगा ये सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व आएगा, ये रिमाइंडर बच जाएगा फाइव। तो हम यहाँ पे 17 को एक अलग तरीके से लिख सकते हैं ना, हम लोग 17 को ऐसे लिख सकते हैं, 17 इक्वल टू ये सिक्स इंटू टू, Six into two plus remainder मतलब फाइव। ये आपने छोटे क्लास में भी पढ़ा होगा कि dividend equal to divisor into quotient plus remainder, तो उसी चीज़ को हमने ऐसे लिख दिया, समझ रहे हैं। तो किसी भी दो पेयर ऑफ इंटीजर्स के लिए हम लोग ऐसा कुछ लाइन लिख सकते हैं। उसी तरीके से अगर हम फाइव और ट्वेल्व का लिखने की कोशिश करें तो कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे है फाइव और इसको हम लोग डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, तो ट्वेल्व वन जा देंगे तो ये तो बड़ा हो जाएगा, तो ट्वेल्व जीरो से देना पड़ेगा जीरो ताकि छोटा रहे, तो रिमाइंडर आ गया फाइव। तो यहाँ पे फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये वाले फाइव को फाइव इक्वल टू लिख सकते हैं twelve into zero, twelve into zero plus five ऐसे लिख सकते हैं। तो इसी चीज़ को यहाँ पे पहले को ऐसे लिखा गया है, दूसरे को ऐसे लिखा गया है, और तीसरा का लिखने की कोशिश करें ट्वेंटी वाले को, तो कैसे लिखेंगे, चलिए यहाँ पे डिवाइड करते हैं। ट्वेंटी को अगर हम फोर से डिवाइड करें तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, रिमाइंडर कितना बचा बोलिए, जीरो। तो यहाँ पे ट्वेंटी को क्या लिखेंगे बोलिए, four into five plus zero ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पे। तो वो यहाँ पे लिखा गया है four into five plus zero. और साथ ही साथ आप सिर्फ वीडियो मत देखिए, आप अपने पास एक NCERT बुक ले लीजिए, ठीक है। आप भले ही आपके पास R S Agarwal, R D Sharma जो भी बुक हो, आपको NCERT तो करना ही पड़ेगा ना, तो आप NCERT बुक आप पास में रखिए और जो जो चीज़ हम अंडरलाइन करके रखें वो चीज़ आप भी वैसे ही अंडरलाइन करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये सब जो टेक्स्ट था इसको आप ऐसे अंडरलाइन करके रखेंगे जैसे हम अंडरलाइन किए, हाईलाइट भी कर सकते हैं ताकि रिवाइज करते वक्त ईजी रहेगा। और एक कॉपी भी साथ लेके बैठे, जो भी चीज़ हम बोले जो काम का लगे बात आपको, आपको उसको नोट करते चलना है, ठीक है, साथ साथ सब प्रिपेयर हो जाएगा। तो हमने देखा कि कोई भी दो इंटीजर को हम लोग कुछ इस फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक कंक्लूजन लिख सकते हैं कि अगर कोई दो नंबर है ए और बी, दोनों पॉजिटिव इंटीजर्स है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि अगर हम लोग ए को डिवाइड करें बी से तो बी क्यू जा कुछ आएगा यहाँ पे और कुछ रिमाइंडर बचेगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो ए को हम लोग क्या लिख सकते हैं, A equal to B Q, B into Q मतलब बी क्यू प्लस आर, ऐसा कुछ कंडीशन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया कि अगर कोई दो इंटीजर है ए और बी तो उसको, उसके लिए हम लोग हमेशा एक ऐसा रिलेशन लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, लेकिन अब यहाँ पे आर का एक कंडीशन समझेंगे। अभी हमने इस एग्जाम्पल्स में देखा, यहाँ पे पहले में रिमाइंडर कितना आया देखिए पाँच आया। तो ये रिमाइंडर जो है वो डिवाइजर से हमेशा क्या होता है, छोटा होता है, ये पहला बात आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी आप देखिए रिमाइंडर कितना आया, जीरो आया, डिवाइजर से छोटा है। यहाँ पे भी रिमाइंडर पाँच आया, बारह से छोटा है। अगर रिमाइंडर डिवाइजर से बड़ा आ जाता, फॉर एग्जांपल मान लीजिए यहाँ पे बारह है, यहाँ पे अगर मान लीजिए तेरह आता तो एक बार और ये डिवाइड हो जाता ना, ट्वेल्व वन ट्वेल्व दे देते, वन आता। तो हमेशा जो रिमाइंडर होता है वो छोटा होता है, ठीक है, ये बात को याद रखिएगा, ये पहला बात। और दूसरा, रिमाइंडर जो होता है वो जीरो भी हो सकता है, रिमाइंडर जो है यहाँ पे जीरो, तो जो रिमाइंडर का कंडीशन क्या हो गया, रिमाइंडर क्या तो जीरो होगा, नहीं तो जीरो से बड़ा होगा, और कितना बड़ा हो सकता है वो, जितना भी बड़ा हो उसको डिवाइडर से छोटा रहना पड़ेगा। तो एक, एक लाइन में इसको रिलेशन को हम ऐसे लिख सकते हैं कि रिमाइंडर जो है वो ऑलवेज ग्रेटर देन या फिर इक्वल टू जीरो होगा और less than the divisor, divisor जो भी हो डी लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये रिलेशन लिख सकते हैं। तो उसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है।
इस केस में डिवाइजर क्या है बोलिए, बी से डिवाइड कर रहे हैं तो बी डिवाइजर है, समझ रहे हैं। तो हम लोग आर के लिए क्या लिखेंगे, आर क्या तो बड़ा होगा नहीं तो इक्वल टू होगा जीरो के, और आर छोटा होगा डिवाइजर से। तो यहाँ पे डिवाइजर चूंकि मेरा बी है तो यहाँ पे हम बी लिख देंगे। तो यही रिलेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। ये very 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 important relation है। मैक्सिमम क्वेश्चन हम लोग इसी रिलेशन को यूज करके सॉल्व करेंगे। बात गहराई को समझ रहे कि नहीं समझ रहे हैं? चलिए, तो why don't you now try finding integers q and r for the following pair of positive integers a and b. आपको दो पेयर ऑफ इंटीजर्स दिया गया है, pair of positive integers a और बी है ये। आपको q और r, क्वोशेंट और रिमाइंडर निकालना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो टेन और थ्री है, तो टेन को डिवाइड कर दीजिए थ्री से, तो थ्री थ्री या नाइन देंगे हम यहाँ पे, रिमाइंडर आ गया वन। तो हम लोग यहाँ पे क्यू कितना आ गया बोलिए, क्वोशेंट थ्री आ गया और रिमाइंडर कितना आ गया, वन आ गया। समझे कि नहीं समझे? उसी तरीके से फोर और नाइनटीन का फाइंड आउट करना है, तो आप क्या करेंगे, फोर यहाँ पे लिखेंगे और नाइनटीन से डिवाइड कर देंगे। नाइनटीन वन जा तो बड़ा हो जाएगा, तो नाइनटीन जीरो जा जीरो देंगे, रिमाइंडर आ गया फोर। तो आर इक्वल टू फोर और क्यू इक्वल टू जीरो। समझे कि नहीं समझे? उसी तरीके से एटी वन और थ्री ये आप खुद कर लीजिए, कॉपी लेकर बैठे ही होंगे उम्मीद करते हैं। तो ये चीज़ जो हम लिख रहे हैं a equal to B Q plus R, ये और कुछ नहीं, आपने जो छोटा क्लास में पढ़ रखा है लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस ही है, इसको अल्टरनेट फॉर्म में लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पे क्यू और आर को क्वोशेंट और रिमाइंडर बोलते हैं, यही हुआ है। तो इसी चीज़ को ना a equal to B Q plus R को ही हम लोग क्या बोलते हैं, Euclid Division Lemma बोलते हैं, ठीक है। एक चीज़ आप समझिएगा यहाँ पे कि अगर हम इसको डिवाइड कर रहे थे टेन और थ्री को, यहाँ पे कहाँ पे डिवाइड किए थे, यहाँ पे किए थे, तो यहाँ पे जो क्यू आया थ्री और रिमाइंडर आया वन, ये दोनों क्या है, यूनिक है। इस वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, यूनिक। यूनिक बोलने का मतलब क्या है, आप यहाँ पे कोई और नंबर फोर या फिर कुछ टू, कुछ और नंबर यहाँ पे डाल के आप चेंज नहीं कर सकते हैं इन दोनों इंटीजर्स के लिए। ये थ्री और वन यहाँ पे क्या है, फिक्स है, इसलिए इनको यूनिक बोला गया है, ठीक है। चलिए, तो अभी तक हमने समझ लिया, अब हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। तो Euclid Division Lemma क्या हो गया, गिवन पॉजिटिव इंटीजर्स ए और बी, अगर कोई आपको दो पॉजिटिव इंटीजर्स दिया गया है ए और बी, तो इन दोनों पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए हमेशा there exist unique integers Q and R, हमेशा दो नंबर निकाल सकते हैं, क्वोशेंट और रिमाइंडर, ठीक है। अगर कोई दो नंबर दिया है तो जो इस रिलेशन को सेटिस्फाई करेगा, a equal to B Q plus R, समझ गए ये। और आर का कंडीशन क्या होना चाहिए, आर क्या तो ग्रेटर देन या फिर इक्वल टू जीरो के बराबर होना चाहिए या फिर लेस देन बी के बराबर। बी मतलब यहाँ पे क्या है, डिवाइजर। समझे कि नहीं समझे? चलिए इसको एक और एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करते हैं, थोड़ा सा और क्लियर होगा। मान लीजिए यहाँ पे एक हम डिवाइड करते हैं अच्छा, मान लीजिए आप ऐसे समझिए, आर लिखा हुआ है greater than equal to zero और लेस देन यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री। इस लाइन से आप क्या समझते हैं? यहाँ पे आर का वैल्यू क्या क्या हो सकता है? तो आर क्या तो जीरो हो सकता है, या फिर आर क्या हो सकता है जीरो से बड़ा वन हो सकता है, या फिर आर क्या हो सकता है टू हो सकता है। आर क्या थ्री हो सकता है? नहीं, क्योंकि थ्री से छोटा यहाँ पे लिखा गया है। अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे ऐसा भी लाइन होता ना, इक्वल टू वाला भी लाइन, तो थ्री भी लिख देते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा वाला लाइन नहीं है, इसलिए यहाँ पे हम लोग थ्री नहीं लिख सकते हैं। समझे कि नहीं समझे? चलिए एक और, और रिलेशन लिखते हैं, आप बताने की कोशिश कीजिएगा। R greater than equal to zero ये तो हमेशा ही रहेगा, यहाँ पे चेंज होता रहेगा। यहाँ पे मान लीजिए हम लिख रहे हैं सिक्स, बताइए आर का वैल्यू क्या क्या हो सकता है? तो सही कहा आपने, आर क्या तो जीरो हो सकता है, नहीं तो वन हो सकता है, नहीं तो टू, नहीं तो थ्री, नहीं तो फोर, नहीं तो फाइव। सिक्स हो सकता है क्या? नहीं, क्योंकि सिक्स से छोटा बोला गया है। बातें करेगा समझ रहे हैं? चलिए, तो ये हमने Euclid Division Lemma समझ लिया। ये डेफिनेशन आप याद करके रखिएगा, डायरेक्ट डेफिनेशन भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। अब हम समझते हैं ये लेमा वर्ड का मतलब क्या है। लेमा वर्ड का मतलब होता है एक ऐसा स्टेटमेंट, एक ऐसा सच बात जिसको यूज करके हम लोग किसी अदर स्टेटमेंट को प्रूफ करते हैं, ठीक है, इसको लेमा बोलते हैं। और एक वर्ड है यहाँ पे एल्गोरिदम। एल्गोरिदम मतलब a series of well defined steps जिसको यूज करके हम लोग किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई प्रॉब्लम है, उसमें लिखा गया है कि आपको स्टेप वन में, आपको पता है कि स्टेप वन में ये काम करना है, फिर स्टेप टू में कुछ और काम करना है, फिर स्टेप थ्री में कुछ और काम करना है। तो ये जो सीरीज ऑफ स्टेप्स है जिसको यूज़ करके हम लोग किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, तो ये सीरीज ऑफ स्टेप्स को ही क्या बोलते हैं, एल्गोरिदम बोलते हैं। बातें गहराई को समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? चलिए, तो यहाँ पे हम लोग अब Euclid Division Algorithm देखेंगे, मतलब सीरीज ऑफ स्टेप्स देखेंगे जिसको यूज़ करके हम लोग क्या करेंगे, एचसीएफ फाइंड आउट करेंगे। जैसा कि हम आपको स्टार्टिंग में ही बोले कि हम लोग Euclid Division Lemma का एप्लीकेशन देखने वाले हैं, यूज़ देखने वाले हैं। तो उसका यूज़ हमने क्या समझा था, हम लोग किसी भी दो नंबर का एचसीएफ निकालेंगे, ठीक है। चलिए, to obtain the HCF of two positive integers से सी एंड डी, मान लीजिए दो पॉजिटिव इंटीजर्स है सी और डी, अगर इन दोनों का एचसीएफ निकालना है और मान लीजिए सी बड़ा है और डी छोटा है, ठीक है, तो आपको ये फॉलो द स्टेप्स, ये स्टेप स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। सबसे पहले आप क्या कीजिए कि apply Euclid Division Lemma to C and D, ये सी और डी में Euclid Division Lemma अप्लाई कर दीजिए। लेमा अप्लाई करने का मतलब क्या है, अब देखिए यहाँ पे कौन बड़ा है, सी बड़ा है और डी छोटा है, तो छोटे को डिवाइजर मान लेते हैं, डी से डिवाइड करते हैं सी को, तो डी क्यू जा, क्योंकि क्वोशेंट यहाँ पे कुछ होगा, कुछ देंगे यहाँ पे, तो क्या बचाएगा यहाँ पे, रिमाइंडर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे Euclid Division Lemma अप्लाई करने के बाद हम क्या लिख सकते हैं, C equal to D into Q, मतलब डी क्यू plus R, ये लिख, ये लाइन लिख सकते हैं। और कॉमा देके आर का कंडीशन क्या होता है बोलिए, आर जो है वो less than greater than equal to zero, ये तो होना ही पड़ेगा, और लेस देन डिवाइजर, यहाँ पे डिवाइजर क्या है मेरा डी है, ये इधर जो होता है वो यहाँ पे डी। तो ये हम इतना लाइन आप लिख दिए, इसका मतलब आपने क्या कर दिया, Euclid Division Lemma अप्लाई कर दिया। तो अप्लाई Euclid Division Lemma का मतलब हमने ये लाइन लिख दिया c equal to D Q plus R, ये हमने लिखा यहाँ पे c equal to D Q plus R, और आर का ये कंडीशन हमने यहाँ पे जोड़ दिया। समझ रहे हैं, अच्छा लग रहा है। चलिए अब इतना करने के बाद स्टेप टू में आप देखेंगे कि क्या ये आर, ये जो आर आपको मिला है, ये रिमाइंडर आपको मिला है, क्या ये जीरो है क्या? अगर आर जीरो आ गया तो आपको खुशी मनाना है। खुशी मनाना है मतलब आपको एच सी एफ मिल गया। आपका जो आपका तो मेन एम यही था ना एच सी एफ निकालना, तो आपको एच सी एफ मिल गया। वो एच सी एफ क्या होगा, ये जो डिवाइजर है यही एच सी एफ हो जाएगा डी। लेकिन कब, जब आर अगर जीरो आ गया तो। तो ये तो हो गया, if R equal to zero तो डी ही क्या हो गया, एच सी एफ हो गया सी और डी का। लेकिन अगर आर जीरो नहीं हुआ, ये अगर आर जीरो नहीं आया, कुछ रिमाइंडर बच गया, तब क्या करेंगे हम फिर से डिवीजन लेमा अप्लाई कर देंगे। डिवीजन लेमा आप शॉर्ट फॉर्म लिखा जा रहा है, ठीक है, ये लोग भी लिख लिख के थक गए। Euclid Division Lemma ना लिख के सिर्फ डिवीजन लेमा, तो आप भी लिख सकते हैं ऐसा, ठीक है। टू डी एंड आर, अब डी और आर, ये जो डी है और ये जो आर है, इसमें फिर से आप डिवीजन लेमा अप्लाई कर दीजिए। गंदा हो रहा है, एक बार फिर से करते हैं। चलिए सबसे पहले हमने आ, जो सी और डी था उस पर डिवीजन लेमा अप्लाई किया। डी से डिवाइड किए थे सी को, तो डी क्यू जा कुछ दिए थे यहाँ पे, यहाँ पे आ गया था आर। अगर आर जीरो नहीं आया तो फिर से अब ये डी को यहाँ पे लाइए और डिवाइड कर डालिए, ठीक है। फिर कुछ रिमाइंडर आएगा यहाँ पे। अब देखिए क्या ये जीरो है कि जीरो नहीं है। अगर जीरो आ गया तो कहानी खत्म यहीं पे, ये जो लास्ट डिवाइजर था यही एच सी एफ हो जाएगा। और अगर जीरो नहीं आया तो फिर से यहाँ पे लाइन खींच के ये आर को यहाँ पे डालेंगे, फिर से डिवाइड करेंगे। समझ रहे? ऐसा प्रोसेस तो आपने छोटे क्लास में भी किया होगा एच सी एफ निकालने का। तो ये स्टेप टू में ये करेंगे, स्टेप थ्री में वही लिखा है। तो जब तक हम इस प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे तब तक कि जीरो ना आ जाए। जीरो आते ही कहानी खत्म, जीरो आपको लाना ही पड़ेगा लास्ट में रिमाइंडर का, ठीक है। The divisor at this stage will be the required H C F, जो लास्ट में जो डिवाइजर मिलेगा वही एच सी एफ होगा। तो ये जो सीरीज ऑफ स्टेप्स है इसी को बोलते हैं Euclid Division Algorithm. समझे कि नहीं समझे? तो अब चलिए इसको अप्लाई करके एक एग्जाम्पल करते हैं। दो नंबर रहेगा, दोनों का एच सी एफ निकालेंगे by using Euclid division algorithm. चलिए देखते हैं कैसे करना है। ये जो अंडरलाइन किया हुआ है इसको हम थोड़ी देर में समझेंगे, पहले एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। Example 1 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूज Euclid's Algorithm. तो ये देखिए शॉर्ट फॉर्म और लिखा गया, Euclid Division Algorithm ना लिख के Euclid's Algorithm लिख दिया गया, ठीक है। तो ऐसा टर्म चलेगा अब। तो आपको ये यूक्लिड का एल्गोरिदम यूज करना है, मतलब वो सब स्टेप्स फॉलो करते हुए एच सी एफ निकालना है इन दो नंबर का, दोनों पॉजिटिव इंटीजर्स है, ठीक है। चलिए करते हैं खुद से। एक नंबर है फोर जीरो फाइव टू, एक नंबर है फोर जीरो फाइव टू और दूसरा नंबर है क्या था, One two five seven six, one two five seven six, इन दोनों का एचसीएफ निकालना है। सबसे पहले तो देखिए दोनों में बड़ा कौन है, here one two five seven six is greater than four zero five two. तो वी अप्लाई, क्या अप्लाई करेंगे बोलिए, यूक्लिड्स, स्पेलिंग गलत हो गया, we apply Euclid's Division Algorithm. तो Euclid Division Algorithm अप्लाई करेंगे और साथ साथ यहाँ पे एक लाइन खींच लेंगे रफ वर्क के लिए, ठीक है। आप अपने कॉपी में भी इसी तरीके से करेंगे। तो अप्लाई करते हैं तो देखिए आप यहाँ पे डिवाइड कर लीजिए, छोटे वाले, छोटे वाले से बड़े वाले को डिवाइड कीजिए, फोर जीरो फाइव टू और यहाँ पे है वन टू फाइव सेवन सिक्स। अब सोचेंगे कितना से ट्राई करें, तो फर्स्ट डिजिट और फर्स्ट डिजिट देखिए फोर और वन, तो वन तो बहुत छोटा हो गया ना फोर से, तो अब दो डिजिट लीजिए ट्वेल्व, फोर और ट्वेल्व, थ्री जा चेक करना ठीक रहेगा। तो four zero five two into three जा चेक करते हैं, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, ये दे सकते हैं। तो थ्री जा दे रहे हैं one two one five six, subtract करते हैं तो जीरो आ गया, यहाँ पे आ गया टू, यहाँ पे आ गया फोर, ये खत्म हो गया, तो फोर ट्वेंटी आ गया रिमाइंडर। तो Euclid Division Lemma से लिख लेते हैं यहाँ पे, तो one two five, one two five seven six ये चीज़ लिखे, इक्वल टू क्या लिखेंगे, ये इंटू ये equal to four zero five two into three plus remainder. Remainder क्या है मेरा फोर ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ पे क्या रिमाइंडर जीरो आया मेरा, नहीं आया, तो हमें और खट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे एक और लाइन खींच के थोड़ा इरेज करके साफ करते हैं, यहाँ पे एक और लाइन खींच के अब ये जो डिवाइजर है वो यहाँ पे आ जाएगा फोर जीरो फाइव टू, समझे। अब कितना ज़्यादा दें, फर्स्ट डिजिट चेक कीजिए, यहाँ पे फर्स्ट डिजिट वन ज़्यादा देंगे तो फोर ट्वेंटी आएगा, फोर हंड्रेड फाइव है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी बड़ा हो जाएगा, नहीं चलेगा, तो दो डिजिट लीजिए आप, फोर है फोर्टी है, टेन ज़्यादा दे क्या, टेन ज़्यादा देने से तो फोर टू डबल जीरो फिर बड़ा हो जाएगा, तो नाइन ज़्यादा देना पड़ेगा, फोर ट्वेंटी इंटू नाइन, नाइन जीरो जा जीरो, नाइन टू जा एटीन का एट, कैरी वन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और वन थर्टी सेवन, थ्री सेवन एट जीरो, तो नाइन जा थ्री सेवन एट जीरो, तो टू आ गया, फिफ्टीन में से सेवन गया एट, नाइन में सेवन गया टू, टू सेवेंटी टू। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, four zero five two, four zero five two equal to लिख सकते हैं four twenty into nine plus remainder कितना है टू सेवेंटी टू। क्या रिमाइंडर जीरो आया, नहीं आया, और कट नहीं करना पड़ेगा हमें। अब फिर यहाँ पे लाइन खींचेंगे, यहाँ पे मेरा स्क्रीन में जगह नहीं है तो हम इसको अलग से कर रहे हैं, ये लाइन भी इरेज हो गया।
ये लाइन यहाँ पे है, ठीक है। तो अब 272 से किसको डिवाइड करना है बोलिए, ये जो 420 है इसको। तो वन जा, फिर से 272 सब्ट्रैक्ट करेंगे 8 4 यहाँ पे 1, तो आप लिख सकते हैं 420 equal to 272 into one plus one forty eight, ठीक है। रिमाइंडर जीरो आया नहीं आया, सवाल बहुत खटा रहा है हम लोग को, लेकिन करते हैं। 272 तो वन जा, फिर से 148, तो 12 में से एट गया 4, यहाँ पे 2 24 और ये कैंसिल आउट हो गया। तो लिख सकते हैं 272 equal to one forty eight into क्या बोलिए, 148 इंटू वन, ठीक है, वन प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना है 24, अभी भी जीरो नहीं आया है और खटना पड़ेगा। यहाँ पे 148, 24 कितना जा, 24 फाइव जा, देखते हैं फाइव फोर ट्वेंटी का जीरो कैरी टू वन ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी फोर सिक्स जा देते हैं, ट्वेंटी फोर सिक्स जा, सिक्स फोर ट्वेंटी फोर का फोर कैरी टू ट्वेल्व और टू फोर्टी फोर, ठीक है। तो रिमाइंडर कितना आ गया, फोर आ गया। तो वन फोर्टी एट को लिख सकते हैं ट्वेंटी फोर इंटू बोलिए क्या, सिक्स प्लस फोर, अभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया है, एक और करना पड़ेगा यहाँ पे। फोर से ट्वेंटी फोर को डिवाइड करेंगे तो फोर सिक्स है ट्वेंटी फोर, हाँ इस बार जीरो आया, काम खत्म हो रहा है हम लोग का। तो ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं equal to four into six plus zero, समझे इतना। तो अब यहाँ पे रिमाइंडर जीरो आ गया, तो लास्ट डिवाइजर कौन सा था, फोर था, लास्ट डिवाइजर कौन सा था, फोर था। तो therefore H C F equal to लिख सकते हैं यहाँ पे हम लोग एच सी एफ ऑफ, ऐसे लिखने का तरीका होता है, एच सी एफ ऑफ ये एंड ये, H C F of four zero five two and one two five seven six is four, समझ गए। तो ये इतना लाइन लिख देंगे। तो ये एग्जाम्पल को हम लोग ऐसे ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, करने का प्रोसेस क्या है आपको पूरा समझा ही दिए। तो ये हमने Euclid Division Algorithm को अप्लाई करते हुए इस दोनों का एच सी एफ निकाला। यहाँ पे एक चीज़ को नोटिस कीजिएगा, यहाँ पे ये एच सी एफ सिर्फ इसका इसका नहीं है, सिर्फ इन दोनों नंबर का ये एच सी एफ नहीं है। अगर आप लेज़र पॉइंटर लेते हैं, अगर आप यहाँ पे 4052 और 420 इन दोनों का भी एच सी एफ निकालेंगे ना तो 4 ही आएगा। 420 या फिर 272 का भी एच सी एफ निकालेंगे तो कितना आएगा, 4 ही आएगा। 148, 24 का एच सी एफ भी 4 ही आएगा और 24 और 4 का एच सी एफ भी 4 ही आएगा, ठीक है। ये बात यहाँ पे एक्स्ट्रा है, आप इसको नोटिस कीजिएगा। चलिए तो देखते हैं एग्जाम्पल में इन लोग का आंसर कितना आ रखा है। तो यहाँ पे देखिए step one, step two, step three, इतना बड़ा लैंग्वेज आपको ऐसे लिख के नहीं करना है, ठीक है। लिखने का तरीका है आपको ऐसे करना होगा, हम जैसे किए, इतना लैंग्वेज लिखने का जरूरत नहीं पड़ता है। चलिए तो यहाँ पे भी आया है इन लोग का एच सी एफ, ये रहा फोर आ गया है एच सी एफ। और यहाँ पे नोटिस करने बोला गया है ये जो फोर है ये सिर्फ इन दोनों का ही एच सी एफ नहीं है, बल्कि ट्वेंटी फोर और फोर का भी एच सी एफ है, one twenty four, twenty four का भी एच सी एफ है, ठीक है। बहुत सारे नंबर का एच सी एफ है ये। चलिए अब एक चीज़ यहाँ पे नोटिस कीजिएगा कि एक तो हमने Euclid Division Lemma देखा है, एक हमने Euclid Division Algorithm देखा है, लेकिन ये दोनों आपस में इतना क्लोजली इंटरलिंक्ड है ना, जिस वजह से पीपल जो है, लोग जो है वो अक्सर दोनों को ही Euclid Division Lemma ना बोल के सिंपल में डिवीजन एल्गोरिदम ही बोल देते हैं। ठीक है, बात ही ख़त्म। तो सिंपल में डिवीजन एल्गोरिदम बोल देते हैं, इसका मतलब Euclid Division Lemma या फिर Euclid Division Algorithm हो जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये हमने पहला एग्जाम्पल देखा। अब आते हैं हम लोग Euclid Division Lemma का कुछ और एप्लीकेशंस पे, और भी कुछ एप्लीकेशन देखेंगे। एक एप्लीकेशन होगा पॉजिटिव इवन इंटीजर से रिलेटेड और एक एप्लीकेशन होगा पॉजिटिव ऑड इंटीजर से रिलेटेड। चलिए देखते हैं क्या है ये। तो इससे पहले कि हम इसका कुछ एप्लीकेशंस देखें तो दो तीन इंपॉर्टेंट बात जान लेते हैं कि इवन नंबर और ऑड नंबर बोलते किसको है। अब ये तो सबको पता होगा कि इवन नंबर किसको बोलते हैं, जो टू से डिविजिबल हो उसको इवन बोलते हैं और जो टू से डिविजिबल ना हो उसको ऑड बोलते हैं, है ना, ये तो सबको पता है। लेकिन अब थोड़ा यहाँ पे एडवांस कॉन्सेप्ट सीखेंगे हम लोग। अगर मान लीजिए कोई नंबर ऐसे लिखा हुआ है टू ए, क्या ये नंबर इवन है या फिर ऑड है, जहाँ पे ए कोई इंटीजर है, बताइए ये इवन है कि ऑड है। तो आप क्या करेंगे, इसको टू से डिवाइड करेंगे। टू से डिवाइड करेंगे मतलब टू से काटेंगे, तो ये टू से कट जा रहा है, टू आंसर कितना आ रहा है, ए आ रहा है। तो ये जो टू ए था ये क्या था, एक इवन नंबर था, कट जाए मतलब इवन है। ठीक है, कहीं अगर लिखा हुआ है टू ए प्लस फोर, बताइए ये इवन है या फिर ऑड है, तो इसको भी आप क्या करेंगे, टू से काटने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको कॉमन लेना पड़ेगा टू, तो बचेगा ए प्लस टू और नीचे है टू, ये टू टू कट गया, मतलब ये जो नंबर था ये इवन था। ठीक है, कहीं लिखा हुआ है टू ए प्लस थ्री, बताइए ये इवन है या फिर ऑड है, इसको भी टू से काटने का कोशिश कीजिए। कॉमन आ रहा है क्या ऊपर में, कुछ नहीं आ रहा है कॉमन, ये टू से नहीं कटेगा इसका मतलब। तो ये जो टू ए प्लस थ्री है ये क्या है, ऑड है। समझे इवन ऑड का कॉन्सेप्ट। चलिए अब आते हैं एग्जाम्पल पे। एग्जाम्पल नंबर टू दिया गया है कि show that every positive even integer, हर एक इवन इंटीजर जो है वो is of the form two Q, इस फॉर्म में होगा, and at every positive odd integer, जो ऑड इंटीजर है वो टू क्यू प्लस वन के फॉर्म में होगा, जहाँ पे क्यू क्या है, कुछ इंटीजर है। ऐसे तो हमें देख के ही समझ में आ रहा है टू क्यू है, टू से डिविजिबल है, ये इवन है, फिर two Q plus one two से डिविजिबल नहीं है, ये क्या है, ऑड है। तो इसको हमें शो करना है। तो जब भी इस टाइप का लैंग्वेज मिले, इस टाइप का क्वेश्चन मिले, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसके ऊपर हम लोग कई सारे टाइप के क्वेश्चन करेंगे। तो जब भी आपको इस टाइप का लैंग्वेज मिले कि आपको इवन ऑड शो करना है, ठीक है, तो समझिएगा कि आपको यहाँ पे ये Euclid Division Lemma लगा के इसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो Euclid Division Lemma में हम क्या पढ़े थे, a equal to b q plus r होता है। अगर कोई भी दो इंटीजर है ए और बी तो उसके लिए हम ये रिलेशन लिख सकते हैं जहाँ पे आर का वैल्यू क्या होता है, greater than equal to zero और लेस देन बी। इतना चीज़ हमने समझ रखा है, ठीक है। अब इस चीज़ को, ये जो Euclid Division Lemma है इसको इस क्वेश्चन में अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करेंगे? सबसे पहले तो हमें दो नंबर ढूंढना होगा ए और बी। तो यहाँ पे ए कौन सा होगा, देखिए पॉजिटिव इवन इंटीजर का बात किया जा रहा है, फिर पॉजिटिव ऑड इंटीजर का बात किया जा रहा है। तो ए को हम मान लेते हैं कि लेट ए बी यानी पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पे हो रहा है। तो सबसे पहले मानते हैं let a be any positive integer, ठीक है, ए हमें मिल गया। उसके बाद अब हमें चाहिए बी, तो बी किसको माने, तो देखिए जब भी आपको जो फॉर्म में शो करने बोला जाएगा ना, ये टू क्यू लिखा हुआ है, यहाँ पे टू क्यू प्लस वन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे जो डिवाइजर है ये वाला टू, यहाँ पे भी टू, तो यही बी होता है। अगर यहाँ पे थ्री या फिर फोर हो रहा होता, थ्री या फिर फोर हो रहा होता तो बी को वही लेते, थ्री या फिर फोर, ठीक है। तो यहाँ पे बी हमें मिल रहा है एंड, तो, तो यहाँ पे and b equal to two मान लिया हमने, ठीक है। तो by Euclid division lemma, Euclid division lemma से हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि a equal to b q plus r. तो b यहाँ पे क्या है मेरा टू है, तो टू क्यू प्लस आर लिख देंगे, जहाँ पे आर का जो रेंज है वो क्या होगा, greater than equal to zero और लेस देन बी, बी मतलब टू, ठीक है। मतलब इसका मतलब क्या है, हम समझाए थे आर क्या क्या हो सकता है, आर इक्वल टू जीरो हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है बोलिए, वन हो सकता है, या फिर टू हो सकता है क्या, नहीं, ठीक है। इतना चीज़ हमने समझा। तो यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं आर इक्वल टू जीरो और लिख देते हैं और वन, ठीक है। चलिए इतना चीज़ हमने समझा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब when, when r equal to zero, जब आर का वैल्यू अगर हम जीरो ले लें, ठीक है, इसमें अगर हम जीरो पुट कर दे तो ए का वैल्यू क्या आ जाएगा, a equal to two q आ जाएगा, क्योंकि आर जीरो है प्लस जीरो तो खत्म हो गया वो तो, तो a equal to T two q आ गया। अब बताइए क्या ये टू क्यू इवन है कि ऑड है? सही कहा आपने, ये इवन है, which is even, which is even. तो हर एक इवन नंबर किस फॉर्म में आ गया, टू क्यू के फॉर्म में आ गया। व्हेन आर इक्वल टू, अब कौन सा वैल्यू पुट करेंगे हम यहाँ पे, वन पुट करेंगे ये वाला। When r equal to one तो ए कितना आ जाएगा बताइए, टू क्यू प्लस आर का जगह पे वन डाल देंगे, ठीक है। तो ए इक्वल टू आ गया टू क्यू प्लस वन। अब ये इवन है कि ऑड है बताइए, ऑड है ये, क्योंकि टू से नहीं कट रहा है, विच इज ऑड।
ठीक, अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो हमें क्वेश्चन देख के ही पता चल रहा था कि ये टू क्यू जो है ये इवन है, ये ऑड है, डायरेक्टली लिख सकते थे ये बात, तो ऐसा नहीं लिख सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है, आपको ऐसे करके ही दिखाना पड़ेगा। इससे ये साबित हो गया कि ये जो नंबर है ये क्या है, इवन है और ऑड है। समझे कि नहीं समझे? तो हेंस लास्ट में कंक्लूजन लिख देंगे कि hence every positive integer is of the form two q and every odd integer is of the form two q plus one, ठीक है, ये कंक्लूजन लिख देंगे। समझ गए? चलिए, तो यही था इस क्वेश्चन का answer. Question number, example number three देखते हैं। Show that any positive odd integer, कोई भी ऑड इंटीजर जो है वो इस फॉर्म में होगा, four q plus one, four q plus three. Question का लैंग्वेज समझ में आ गया हमें। समझ, पहला बात तो हमने समझा कि ये Euclid Division Algorithm से सॉल्व होगा, लेमा से सॉल्व होगा, ठीक है। और अच्छा एक बात और लिखेंगे यहाँ पे, आ, ये जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किया था यहाँ पे, यहाँ पे लिख देंगे where q equal to quotient, यहाँ पे कहीं पे लिख देंगे ब्रैकेट में वेयर क्यू इज क्वोशेंट, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री देख रहे थे। तो सबसे पहला बात हमने समझा कि ये Euclid Division Lemma से सॉल्व होगा। दूसरा बात हमें यहाँ पे देखना है ए और बी क्या क्या लेना है हमें, और तीसरा बात Euclid Division Lemma अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया कि एवरी पॉजिटिव ऑड इंटीजर, तो मान लेते हैं ए कोई क्या है, let a be any positive integer. इसको हम इरेज कर देते हैं पूरे को, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। एग्जाम्पल नंबर थ्री का सॉल्यूशन हो रहा है। तो let a be any positive integer, ये पहला बात हमने माना। अब क्या लिखेंगे बोलिए, बी मानेंगे एंड बी इक्वल टू, यहाँ से देख के बताइए बी को क्या लेना है, तो यहाँ पे हमें डिवाइजर के रूप में फोर दिख रहा है, तो बी मेरा हो जाएगा फोर, ठीक है। फिर अब क्या कर देंगे, we apply Euclid's Division Lemma भी लिख सकते हैं, एल्गोरिदम भी लिख सकते हैं, जो आप चाहे, ठीक है। We apply Euclid Division Lemma. तो देखिए ये लेमा अप्लाई करते ही हम क्या रिलेशन लिख सकते हैं, a equal to b q plus r, मतलब फोर बी फोर है, फोर क्यू प्लस आर, जहाँ पे आर क्या क्या हो सकता है, greater than equal to zero और लेस देन फोर हो सकता है। That is r equal to zero हो सकता है, या फिर वन हो सकता है, या फिर टू हो सकता है, या फिर थ्री हो सकता है, ठीक है। लास्ट में और डाल देते हैं टू और थ्री, ठीक है। और यहाँ पे लिख देंगे where q is quotient, where q is quotient, ठीक है, इतना समझे। अब हम, अच्छा क्वेश्चन क्या बोला गया था, प्रूफ करना है कि हर एक ऑड इंटीजर इस रूप में होगा। चलिए ठीक है, अब आर का वैल्यू पुट करना स्टार्ट कीजिए, जैसे कि हमने पहले केस में किया था। When case one, case one when r equal to zero, तो ए क्या आ जाएगा बोलिए, जब आर जीरो पुट करेंगे यहाँ पे तो ये खत्म हो जाएगा, सिर्फ फोर क्यू आएगा, फोर क्यू आएगा। ठीक है, अब बताइए फोर क्यू इवन है या फिर ऑड है? सही कहा आपने, ये इवन है ब्रैकेट में, या फिर कैसे भी लिख सकते हैं, which is even, which is even. समझ में आ रहा है ना आप लोग को? चलिए फिर केस टू अब लिखेंगे, case two when r equal to one, तब ए क्या आ जाएगा बताइए? सही कहा आपने, four q plus one, four q plus one even है कि ऑड है बताइए? ऑड है ये, विच इज ऑड। सही जा रहे हैं अभी तक। केस थ्री, केस थ्री में बोलिए आर क्या लेंगे, when r equal to two, तब ए क्या आ जाएगा, फोर क्यू प्लस टू, ये इवन है कि ऑड है, यहाँ पे टू कॉमन लेके दिखा देते हैं, टू क्यू प्लस वन, ये ऑड है, इवन है सॉरी, विच इज इवन। ठीक है, और केस फोर क्या हो जाएगा, केस फोर हो जाएगा when r equal to three, जब आर थ्री होगा तो ए क्या आ जाएगा, four q plus three, four q plus three even है कि ऑड है बताइए, टू कॉमन नहीं आ रहा है तो ये ऑड है, विच इज ऑड। तो देयरफॉर क्या हमें देखने को मिल रहा है, therefore every, every positive odd integer, odd integer is of the form, तो ऑड इंटीजर हमेशा किस फॉर्म में होता है, क्या तो इस फॉर्म में four q plus one form में, या फिर ये वाला भी ऑड था four q plus three form में, is of the form four q plus one और, हाँ ये ध्यान दीजिएगा यहाँ पे और लिखा हुआ है, और फोर क्यू प्लस थ्री, या तो इस फॉर्म में होगा नहीं तो इस फॉर्म में होगा। यही हमें प्रूफ करने बोला गया था इस क्वेश्चन में। देखिए फोर क्यू प्लस वन के फॉर्म में होगा नहीं तो फोर क्यू प्लस थ्री के फॉर्म में होगा। अब यहाँ पे ये लोग चाहते तो ये क्वेश्चन को पलट भी सकते थे, ये लोग यहाँ पे और ना लिख के क्या लिख देते बोलिए, इवन लिख देते और यहाँ पे फॉर्म पलट देते। क्या था इवन का फॉर्म, क्या तो फोर क्यू आता नहीं तो फोर क्यू प्लस टू, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन पलट देते। लेकिन करने का तरीका हमारा यही होता, बस लास्ट में हम लोग स्टेटमेंट चेंज कर देते, यहाँ पे लिखते इवन और इवन के लिए कौन सा दो फॉर्म है, एक ये वाला और एक ये वाला फॉर्म, ये दोनों लिख देते हैं यहाँ पे। ठीक है, समझ रहे हैं बात गहराई को, अच्छा लग रहा है? चलिए ये सब नोट्स बनाते चलिएगा, काफ़ी ईजी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
तो ये दो एग्जाम्पल हमने देखा। आते हैं अगले एग्जाम्पल पे, example number four. Example number four में क्या बोला गया है, चलिए देखते हैं। लेज़र पॉइंटर आ जाओ। चलिए, अ स्वीट सेलर, एक मिठाई वाला की मिठाई वाली, एक मिठाई वाली है, हैज़ 420 काजू बर्फ़ी, उसके पास 420 काजू बर्फ़ी है और 130 बादाम बर्फ़ी है। बहुत अच्छा बात है। She wants to stack them in such a way that each stack has the same number. वो इन सबका थोक लगाना चाहती है और इस तरीके से थोक लगाना चाहती है कि हर एक थोक में सेम नंबर ऑफ स्वीट हो। They take up the least area of the tray, और साथ ही साथ एरिया भी कम हो। तो what is the number of that can be place in each stack for this purpose. बोला जा रहा है, लिख के समझाते हैं आपको। बोला जा रहा है कि उसके पास 420 काजू बर्फ़ी है और 130 बादाम बर्फ़ी है और ये सबको स्टैक में रखना चाहती है इस तरीके से कि वो कम से कम एरिया ले। तो आप तो ऐसे सोचेंगे, क्या तो आप सोचेंगे कि एक मान लीजिए प्लेट है, प्लेट में कैसे रखा जाए, आ, ऐसे खड़ा कर दीजिए, मान लीजिए दो ठो काजू बर्फ़ी यहाँ पे रख दिए, दो ठो बादाम बर्फ़ी रख दिए, ठीक है। फिर यहाँ पे फिर दो ठो काजू बर्फ़ी, दो ठो बादाम बर्फ़ी, दो ठो काजू बर्फ़ी, दो ठो बादाम बर्फ़ी, ऐसे करके स्टैक बना देंगे बहुत सारा, तो हो जाएगा। अब कोई बोलेगा नहीं हम ऐसे क्यों रखें, हम तो तीन तीन ठो रखेंगे, तीन ठो काजू बर्फ़ी और तीन ठो बादाम बर्फ़ी, जैसे भी हो, ठीक है, तीन ठो काजू बर्फ़ी, तीन ठो बादाम बर्फ़ी, ऐसे रख सकते हैं। तो क्या अब कौन सा रखे, तो यहाँ पे बोला गया कि ऐसा वाला रखो जो क्या हो, लीस्ट एरिया, कम से कम एरिया ले। तो कम से कम एरिया ले मतलब हमें एक स्टैक में ज़्यादा से ज़्यादा स्वीट्स डालना होगा, एक स्टैक में जितना ज़्यादा स्वीट हो सके उतना ज़्यादा डालना होगा, दस ठो काजू बर्फ़ी या फिर दस ठो बादाम बर्फ़ी, ठीक है। तो हमें यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्वीट निकालना है। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, H C F find out करते हैं, ठीक है। तो what is the number of, वही यहाँ पे लिखा है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, H C F find out करेंगे इन दो नंबर का, H C F of four twenty and one thirty. तो हम क्या करेंगे, Euclid's Division Algorithm फॉलो करेंगे और एच सी एफ ये तीनों मेथड से निकाल देंगे, तीन स्टेप में निकाल देंगे, ठीक है। तो एच सी एफ कितना आ गया, दस आ गया। इसका मतलब वो दस दस का स्टैक बनाएगी, ठीक है। मतलब दस तो काजू बर्फ़ी रखेगी ऐसे, फिर दस तो बादाम बर्फ़ी, ठीक है, फिर ऐसे करके फिर और दस ठो काजू बर्फ़ी और दस ठो बादाम बर्फ़ी, ऐसे करके वो स्टैक बना देगी, समझ रहे हैं। चलिए, तो ये कुछ लैंग्वेज प्रॉब्लम था, इसको ध्यान रखिएगा। अब आते आते हैं एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन दिया गया है, use Euclid's division algorithm to find H C F of ये। यहाँ पे तीन एच सी एफ का क्वेश्चन है, तो एच सी एफ क्वेश्चन कैसे किया जाता है हम आपको सिखा चुके हैं। एक यहाँ पे जो सबसे बड़ा दिख रहा है, चलिए इसको हम कर देते हैं आपके लिए ताकि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा बूस्ट हो। तो एक नंबर है वन नाइन्टी वन, कितना था, वन नाइन्टी सिक्स, एंड दूसरा नंबर कौन सा है, दूसरा नंबर है three eight double two zero, ठीक है। तो हियर तो एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 1 का नंबर 2 है ये। तो हियर कौन बड़ा है दोनों में से, three eight double two zero is greater than one ninety six. तो we apply, we apply Euclid's Division Algorithm, वो सब स्टेप्स हम फॉलो करेंगे, ठीक है। तो एल्गोरिदम अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे एक रफ लाइन खींचेंगे और यहाँ पे डिवाइड कर लेंगे 196 और यहाँ पे है three eight double two zero. तो यहाँ पे, अ, न-, देखिए कितना है, 19 है, यहाँ पे 38 है, तो 19 टू अप्रॉक्स चेक करके देखते हैं। 196 टू जा टू सिक्स जा ट्वेल्व का टू कैरी वन, टू नाइन जा एटीन और वन नाइनटीन का nine carry one, two one जा टू और वन थ्री, बड़ा आ गया तो 1 जा देना पड़ेगा, तो देते हैं 1 जा 196, 12 में से 6 गया 6, अ, यहाँ पे सेवन, सेवनटीन में से 9 गया तो 8, यहाँ पे आ गया 2 में से 1 गया तो 1, ऊपर से उतरा 2। अब कितना ज़्यादा है यहाँ पे, उम, 196 9 जा चेक करते हैं, नाइन सिक्स जा fifty four carry five, eighty one five thirty eighty six eight one seven इतना आ रहा है। चलिए तो ये दे देते हैं नाइन जा one seven six four, twelve में से 4 गया है 8 9, ये कैंसिल आउट हुआ, ऊपर से उतरा 0। अब कितना ज़्यादा है, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, एक बार फाइव जा चेक करते हैं, वन नाइन्टी सिक्स फाइव जा फाइव सिक्स जा थर्टी कैरी थ्री, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव और three forty eight carry four nine जा, तो ये तो कर दिया एक बार में ही, तो फाइव जा, अ, नाइन एटी है कि नहीं, ये पूरा रिमाइंडर 0 आ गया। तो Euclid Division Algorithm से हम लिख सकते हैं कि three eight double two zero equal to क्या लिखेंगे, one ninety six into one ninety five plus zero. तो since R equal to zero आ गया यहाँ पे, therefore H C F, sorry, therefore H C F of one ninety six and, uh, three eighty two two zero is कौन सा होगा एच सी एफ, जो डिवाइजर है वही होता है H C F one ninety six, ठीक है।
चलिए, तो ये हमने कर दिया। क्वेश्चन नंबर 1 और 2 आपके लिए होमवर्क रहेगा, ये आप होमवर्क के लिए कर लेंगे, ये आप करेंगे खुद से, सकेंगे ना, इतना इजी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2, अभी आप वीडियो को पॉज करके अभी कर सकते हैं, झंझट खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, so that any positive odd integer, positive odd integer है इज ऑफ द फॉर्म ये और ये और ये, where q is some integer. ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन का लैंग्वेज देके हमें पहला बात क्या समझ में आया बोलिए, ये Euclid Division Lemma से सॉल्व होगा। दूसरा बात हमें यहाँ पे ए और बी फाइंड आउट करना है। ए क्या हो जाएगा यहाँ पे बोलिए, ए हो जाएगा एनी पॉजिटिव इंटीजर, और बी बताइए क्या होगा यहाँ पे, जो 6 है वो हो जाएगा बी। ठीक है, और नंबर 3 में हम लोग Euclid Division Lemma अप्लाई कर देंगे। चलिए करके देखते हैं इसको। चलिए यहाँ पे कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है ये, let a be any positive integer, a कोई पॉजिटिव इंटीजर है and b equal to 6, तो we apply division algorithm. तो क्या आ जाएगा डिवीजन एल्गोरिदम अप्लाई करने के बाद, ए इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम लोग, बी क्यू, मतलब सिक्स क्यू प्लस आर। बताइए आर का रेंज क्या होगा, 0 से लेकर 6 से छोटा तक, मतलब आर इक्वल टू क्या क्या हो सकता है, 0 और 1 और 2 और 3 और 4 और 5, ये हो सकता है आर। आप बनाइए केस, तो अब यहाँ पे देखिए कितना केस बन जाएगा, 1 2 3 4 5 6 केस बन जाएगा टोटल, केस 1 केस 2, तो उतना नहीं लिखेंगे हम लोग, थोड़ा शॉर्ट में करने की कोशिश करेंगे। तो दैट इज हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ए इक्वल टू, यहीं पे लिख सकते हैं जब आर इक्वल टू 0 होगा तो, तो ये क्या आ जाएगा, सिक्स क्यू हो जाएगा, कॉमा जब आर इक्वल टू 1 होगा यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, ये सिक्स क्यू प्लस वन आ जाएगा, या फिर 2 होगा तो सिक्स क्यू प्लस टू, या फिर सिक्स क्यू प्लस थ्री, या फिर सिक्स क्यू प्लस फोर, या फिर सिक्स क्यू लास्ट वाले में और लिख देते हैं थोड़ा अच्छा लगेगा, और सिक्स क्यू प्लस फाइव। तो ए का वैल्यू ये सब ये सब हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए ये जो है ये ऑड है कि इवन, इवन है, ये भी इवन है और ये भी इवन है, और ये सब जो हो गए ये ऑड हो गए, ये ऑड हो गए, ये ऑड हो गए। ठीक है, तो देयरफॉर वही लाइन लिख देंगे, देयरफॉर एवरी, ये हम आपको समझाने के लिए लिखे थे, ये आप नोट मत कीजिएगा, इसको सिर्फ समझाने के लिए था, मिटा देते हैं। देयरफॉर एवरी ऑड, या फिर ऐसे लिख देते हैं here Since here six q comma six q plus two और सिक्स क्यू एंड लिखते हैं and six q plus four are odd, sorry are even. तो चूंकि ये तीनों इवन है, therefore every positive odd integer can be of the form, can be of the form odd के लिए कौन सा कौन सा रूप हो सकता है, सिक्स क्यू प्लस वन के रूप में हो सकता है, या फिर सिक्स क्यू प्लस थ्री के रूप में हो सकता है, या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में हो सकता है। समझ गए? ऐसे करके ख़त्म कर देंगे इस क्वेश्चन को। इजी था। चलिए अब आप तो इतना एक्सपर्ट हो गए हैं कि आप यहाँ पे क्वेश्चन भी चेंज कर सकते हैं किसी के लिए। आप अपने दोस्त को यहाँ पे इवन लिख के, इवन के लिए यहाँ पे कैसे कैसे चेंज होगा ये सब, इवन के लिए आप ये सब ये सब फॉर्म दे सकते हैं। ठीक है, ये तीनों टर्म यहाँ पे यूज़ कर देंगे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और एक नया क्वेश्चन तैयार हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, चलिए तो ये क्वेश्चन हो गया, question number two, question number one भी हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा है कि an army contingent of six one six members is to march behind an army band of six, sorry of thirty two members in a parade. सैनिक लोग हैं छः सौ सोलह और बत्तीस लोग हैं बड़े बड़े ऑफिसर लोग। तो ये छः सौ सोलह जो सैनिक है वो बत्तीस ऑफिसर के पीछे पीछे मार्च करेंगे। तो ये जो दोनों ग्रुप है, ठीक है, आर्मी कंटिजेंट हो गया और या फिर आर्मी बैंड हो गया, ये दोनों ग्रुप जो है दोनों में सेम नंबर ऑफ कॉलम्स होना चाहिए। What is the maximum number of columns in which they can march? तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम क्या हो सकता है? थोड़ा इसका लैंग्वेज समझना थोड़ा मुश्किल है, चलिए इसको लैंग्वेज पहले समझते हैं क्वेश्चन का। देखिए मान लीजिए यहाँ पे छोटा नंबर लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पे बारह मेंबर्स, बारह सैनिक होते हैं और यहाँ पे मान लेते हैं चार ऑफिसर होते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बोला गया है कि सेम नंबर ऑफ कॉलम्स होना चाहिए और मार्च बिहाइंड जो सैनिक लोग हैं वो ऑफिसर के पीछे पीछे मार्च करेंगे। मतलब मान लीजिए ये अगर ऑफिसर है, ऑफिसर टोटल कितने हैं? चार, तो एक दो तीन चार, ये चार ऑफिसर है, तो ये बारह सैनिक इनके पीछे मार्च करेंगे। तो किस तरीके से मार्च कर सकते हैं? ऐसे ऐसे करके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये बारह सैनिक ऐसे करके मार्च कर सकते हैं। ये हो गया एक वे। तो यहाँ पे same number of columns condition satisfy हो रहा है क्या? सेम नंबर ऑफ कॉलम। देखिए आपसे अगर कोई पूछे कि ऑफिसर लोग का कॉलम कितना है, तो एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम, ऑफिसर का चार कॉलम है। फिर ये आर्मी कंटिजेंट का कॉलम कितना है, तो उसके लिए भी एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम, ठीक है, इसके लिए भी चार कॉलम है। तो क्या तो एक तरीका ये हो जाएगा, नंबर ऑफ कॉलम्स कितना हो जाएगा फोर। या फिर एक और तरीके से भी मार्च कर सकते हैं कि मान लीजिए ये जो आर्मी ऑफिसर है चार, ये कुछ इस तरीके से मार्च किए, एक दो तीन चार। यहाँ पे आर्मी जो ऑफिसर्स है, बैंड है, इनका कॉलम्स कितना है, दो कॉलम। फिर और ये जो कंटीजेंट है ये इनके पीछे पीछे मार्च करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। इस तरीके से मार्च कर सकते हैं। इस कंटीजेंट का भी नंबर ऑफ कॉलम्स कितना हो गया, दो हो गया। बैंड का भी, आर्मी बैंड का भी नंबर ऑफ कॉलम्स कितना हो गया, दो हो गया, ठीक है। एक, एक तरीका तो ये होगा, समझ रहे हैं। फिर देखिए ऐसे करके कुछ और भी अरेंजमेंट बनेगा कि ये चारों एक ही लाइन में आ गए, एक दो तीन चार, और ये बारह का बारह सैनिक एक ही लाइन में आ गए। यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम्स एक है दोनों का, ठीक है। इस तरीके से मार्च कर सकते हैं। तो कौन सा तरीका हमें फाइंड आउट करना है, हमें पूछा कि what is the maximum number of columns. ऐसा तरीका फाइंड कीजिए कि जिसमें नंबर ऑफ कॉलम सबसे ज़्यादा हो। तो क्या ये ले सकते हैं? नहीं, इसमें तो सिर्फ एक ही कॉलम है, इसमें से तो सिर्फ दो ही कॉलम है, चार ले सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले आपको क्वेश्चन का लैंग्वेज समझ में आ गया, ठीक है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन मिले तो यहाँ पे आप समझ जाइए कि आपको क्या करना है, एच सी एफ फाइंड आउट करना है दोनों नंबर्स का। अगर इन दोनों नंबर का हम एच सी एफ निकाल लेंगे तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स हमें मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो एच सी एफ फाइंड आउट करते हैं। Question number three, here according to question we need to find HCF of किसका, 616 एंड 32, ठीक है। तो बाय Euclid Division Algorithm तो वी अप्लाई, या फिर बाय Euclid Division Algorithm, या फिर सिंपली क्या लिख सकते हैं, बाय डिवीजन एल्गोरिदम। एल्गोरिदम से क्या लिख सकते हैं हम लोग, कौन बड़ा है यहाँ पे, 616 इज ग्रेटर देन 32, तो यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे, रफ लाइन खींचेंगे यहाँ पे 32 616, तो वन जा 32 9 2 ऊपर से आया 6, कितना चाहिए जाएगा 32 9 9 जा चेक करते हैं, 18 का 8 कैरी 1 28, तो 9 जा 288 आ रहा है 8, ख़त्म हो गया ये। चलिए तो रिमाइंडर आया 8, तो हियर 616 को लिख सकते हैं 32, ये तो आपको आता ही है, थोड़ा तेज कर रहे हैं इसीलिए, रिमाइंडर बच गया 8, ठीक है। रिमाइंडर चूंकि जीरो नहीं है तो एक बार फिर से अप्लाई करेंगे हम लोग, यहाँ पे आ जाएगा 32, तो फोर जा 32, तो इस बार जो है रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि 32 equal to eight into four plus zero, तो therefore H C F of three, thirty two and six one six is कितना है, 8 है, लास्ट डिवाइजर, ठीक है। देयरफॉर नंबर ऑफ कॉलम्स जो होगा वो कितना होगा, 8 होगा, ठीक है। चलिए, तो यही था इस क्वेश्चन का आंसर। आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 लिखा गया कि use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form 3m और 3m plus 1 for integer m। Question का लैंग्वेज देख के समझ में आ गया कि Euclid Division Lemma से सॉल्व होगा। यहाँ पे भी लिख ही दिया है कि Euclid Division Lemma आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो स्क्वायर है ऑफ पॉजिटिव इंटीजर, तो समझ ही गए सबसे पहला स्टेप में हम ए और बी फाइंड आउट करेंगे सबसे पहले, ठीक है। चलिए करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का सॉल्यूशन हो रहा है। Let a be any positive integer, a कोई पॉजिटिव इंटीजर है एंड बी, बी को क्या माने बोलिए क्वेश्चन देख के, क्वेश्चन में क्या था, बी यहाँ से समझ में आ रहा है बी क्या होने वाला है, 3 होने वाला है, ठीक है। सॉरी ये तो हिंट का हम देख लिए, यहाँ पे है 3 3, ठीक है, इससे पता चल रहा है। तो बी हो गया 3, ठीक है। तो we apply Euclid's division lemma. Euclid division lemma apply करने के बाद क्या लिख सकते हैं, a equal to three Q plus R, जहाँ पे आर का वैल्यू क्या क्या हो सकता है, ग्रेटर देन इक्वल टू 0 और less than 3, that is R equal to 0, 1 और 2, यही तो हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, किसी भी पॉजिटिव इंटी किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का जो है स्क्वायर करना है हमें, ये बोला गया है यहाँ पे, ठीक है। तो हम यहीं पे डायरेक्ट are का वैल्यू पुट करना स्टार्ट नहीं करेंगे, हम इसका क्या करेंगे, पहले स्क्वायर करेंगे, ठीक है। चलिए स्क्वायर कर लेते हैं। इम्प्लाइज ए स्क्वायर क्या आ जाएगा यहाँ पे, थ्री क्यू प्लस आर का होल स्क्वायर, कितना आ रहा है ये, थ्री थ्री जा nine Q square plus two A B plus B square, यही तो होता है A plus B whole square का फॉर्मूला। तो आ गया nine Q square plus six Q R plus R square, ठीक है। तो ए स्क्वायर हमारा ये आ रहा है। अब हम वैल्यू पुट कर करके देख लेंगे, ठीक है। आ, case 1 when R equal to 0, तो ए स्क्वायर कितना आ जाएगा, जब आर जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो खत्म, ये जीरो खत्म, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई होगा सब खत्म, नाइन क्यू स्क्वायर, नाइन क्यू स्क्वायर आ गया। अब यहाँ पे हम एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या वो नाइन क्यू स्क्वायर का फॉर्म लाना था हमें? नहीं, क्वेश्चन हमें चाहिए थ्री एम, जहाँ पे एम क्या है, कोई इंटीजर है, तो इसको हम ज़बरदस्ती थ्री एम का फॉर्म लिखने की कोशिश करेंगे, थ्री इंटू कुछ, तो थ्री यहाँ से निकालिए तो थ्री क्यू स्क्वायर बच रहा है, ठीक है। अब क्यू भी तो क्वोशंट है, कोई एक इंटीजर ही है, थ्री इंटू इंटीजर का स्क्वायर जो भी करेंगे इसको सॉल्व करने के बाद कोई ना कोई इंटीजर ही मिलेगा, मतलब थ्री इंटू एम लिख सकते हैं यहाँ पे, जहाँ पे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा वेयर हम एम को क्या मान रहे हैं, m equal to three Q square, ठीक है। तो ए स्क्वायर इस रूप में आ गया। केस टू करते हैं, case two when r equal to क्या होगा बोलिए, वन। जब आर इक्वल टू वन होगा तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, नाइन क्यू स्क्वायर प्लस यहाँ पे वन पुट करेंगे तो सिक्स क्यू इंटू वन तो सिक्स क्यू प्लस वन, ठीक है। अब यहाँ पे आ, किस फॉर्म में चाहिए था हमें, आ, चाहिए हमें थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में, दिख रहा है आपको थ्री एम प्लस वन। तो यहाँ पे क्या क्या कॉमन आ रहा है, थ्री कहाँ से निकल पाएगा, यहाँ से तो थ्री नहीं निकलेगा, यहाँ से थ्री निकल जाएगा, तो थ्री कॉमन लीजिए, इतना में से क्या बचा, तो three Q square plus two Q, यहाँ से थ्री बच गया प्लस वन। ये चीज़ क्या है, ये भी एक इंटीजर के रूप में काम करेगा ना, तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री एम प्लस वन, जहाँ पे वेयर एम हम यहाँ पे क्या माने हैं, three three Q square plus two Q. समझ रहे हैं, थोड़ा गंदा हो गया तो साफ करते हैं इसको, एक दो तीन चार, ठीक है, अब ठीक है। चलिए समझ में आ रहा है ना, ये ज़बरदस्ती यहाँ पे दिखाना पड़ रहा है केस थ्री, क्योंकि डायरेक्ट हमें नहीं मिल रहा है। जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिले ना, जब भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन मिले कि आपको स्क्वायर करना है, तो आपको डायरेक्ट आंसर नहीं मिलता है, आपको कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ता है, ठीक है, एम को लेके। जैसे यहाँ पे हम देख रहे थे कि डायरेक्ट पॉजिटिव और इंटीजर था, स्क्वायर क्यूब ये सब नहीं था, तो यहाँ पे डायरेक्ट आंसर आ जा रहा था। लेकिन इन सब क्वेश्चन में स्क्वायर रहे या फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे क्यूब लिखा है, तो इस क्वेश्चन में भी हमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि इस फॉर्म में आए, आ पाए three M three M plus one, समझ रहे हैं। चलिए तो एक बार हम आर इक्वल टू टू लेते हैं, तो case three when r equal to two, तो जब r equal to two put करेंगे ए स्क्वायर में, तो ए स्क्वायर क्या आ जाएगा, nine Q square plus r two डालेंगे तो सिक्स टू जो ट्वेल्व क्यू प्लस टू का स्क्वायर फोर। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखेंगे हम, पेन उठा लेते हैं, ए स्क्वायर हो गया, A square equal to nine Q square plus twelve q plus two का स्क्वायर फोर, ठीक है। इसको भी थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में लाना है, तो चलिए यहाँ से थ्री तो निकल जाएगा, लेकिन फोर में से थ्री तो नहीं निकलेगा। एक काम करते हैं, फोर को लिख देते हैं थ्री प्लस वन, तो nine q square plus twelve q plus three plus one, तो प्लस वन फॉर्म आ गया यहाँ पे, और यहाँ से थ्री कॉमन आ जाएगा इन पूरे में से, ठीक है। थ्री कॉमन लीजिए तो क्या बचेगा, three q square plus four q plus one plus one, ठीक है। और यहाँ पे इस पूरे चीज़ को हम m मान लेंगे, तो थ्री एम प्लस वन, जहाँ पे वेयर m क्या है, where m equal to three q square plus four, four q, four q plus one, ये चीज़ है m, ठीक है। तो देख रहे हैं कि तीनों ही केस को हमने इस फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया। अब लास्ट में आपको फिर से वही कंक्लूजन लिख देना है। यहाँ पे मेरा स्पेस नहीं बच रहा है तो आपको पता ही है क्या लिखना है, देयरफॉर, यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिएगा, पहले इसको इरेज करते हैं। Therefore the square of any positive integer is either of the form ये एंड ये फॉर सम इंटीजर m, ठीक है। ये लाइन पूरा यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर देना है। समझ गए इस टाइप का क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, लिखा है वही लैंग्वेज है, use Euclid division lemma to show the cube of any positive integer is of the form this one, this one और दिस वन। तो समझ ही गए क्या करना है, चलिए शुरू करते हैं करना। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो रहा है, ये भी थोड़ा बड़ा जाएगा। तो let a be any positive integer, ठीक है, इतना हमने माना। फिर b मानना है तो b हम यहाँ पे क्या मान लेंगे, नाइन मान लेंगे, ठीक है, and b equal to nine. अब यहाँ पे b इक्वल टू नाइन लेने से पहले थोड़ा सोचना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम b इक्वल टू नाइन ले तो a इक्वल टू क्या लिखना पड़ जाएगा हमें, नाइन क्यू प्लस आर, और r का value zero one two three four five six seven eight तक जाएगा, ठीक है। आठ केस बनाना पड़ेगा तब जाके ये सॉल्व होगा। और हमें जो प्रूफ करना है वो किस रूप में चाहिए, नाइन एम, मतलब क्यूब करने के बाद कुछ नाइन का फैक्टर मिल जाए तो काम बन जाए, ठीक है ना। तो इसको अगर हम क्यूब करेंगे ए क्यूब, तो ये भी क्यूब होगा, तो यहाँ तो आराम से मिल जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर हम कोई छोटा नंबर लेके काम करें, नाइन ना लेके कोई छोटा नंबर लेके काम करें तो थोड़ा ईजी पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे थ्री ले लेते हैं, मान के चलिए थोड़ी देर के लिए थ्री लेते हैं, तो ए क्यूब क्या आ जाए, ए क्या आ जाएगा मेरा, थ्री क्यू प्लस आर, ठीक है ना। अब अगर हम इसको क्यूब करें तो थ्री का क्यूब थ्री चार नाइन, नाइन थ्री चार ट्वेंटी सेवन, कुछ नाइन का फैक्टर बन रहा है, तो यहाँ पे थ्री से लेने से भी काम बन जाएगा, ठीक है। इतना सारा केस लेने का जरूरत नहीं है नाइन लेके, तो ये आपके ऊपर है, आप चाहे तो नाइन लेके भी कर सकते हैं, लेकिन वो ज़रूरत नहीं है उतना खटनी करने का, थ्री से ज़्यादा ईजी काम हो जाएगा, इतना आठ केस बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो बाई Division algorithm, we have A equal to लिख सकते हैं थ्री क्यू प्लस आर, जहाँ पे आर का वैल्यू है जीरो से लेके थ्री से छोटा तक, मतलब r equal to zero comma one और टू, यही तीन वैल्यू हो सकता है आर का, ठीक है। अब ए क्यूब कर दीजिए क्योंकि क्वेश्चन में क्यूब बोला गया है, क्यूबिंग बोथ साइड्स, तो थ्री क्यूब प्लस आर, इसको अगर हम क्यूब करें क्या होता है, A plus B whole cube का formula, A plus B whole cube जो होता है वो होता है थ्री, सॉरी थ्री नहीं होता है, सबसे पहले होता है ए क्यूब, फिर plus three A square B plus three A B square plus B cube, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप। तो अप्लाई कर दीजिए यहाँ पे, तो ए क्यूब मतलब थ्री क्यू का होल क्यूब मतलब twenty seven Q cube plus three A square, मतलब लिख लेते हैं इसको पहले, बाद में सॉल्व करेंगे, बी मतलब R plus three three Q plus, sorry plus नहीं है यहाँ पे, फिर यहाँ पे है आर स्क्वायर, फिर प्लस आर क्यूब, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अ, यहाँ पे क्या आ जाएगा, twenty seven Q cube plus three zero nine nine three twenty seven Q square R plus three three nine Q R square plus R cube, ये आ रहा है। तो ये हम-, हमारा ए क्यूब मिल गया। अब केस बनाते हैं, केस वन, व्हेन क्या, व्हेन क्या बोलिए, आर इक्वल टू जीरो, तो ए क्यूब क्या आ जाएगा, जब r equal to zero put करेंगे तो ये ख़त्म, ये ख़त्म, ये ख़त्म, बचेगा क्या, ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब, है ना। अब क्या हमें, अ, ट्वेंटी सेवन चाहिए था, क्वेश्चन में क्या दिखाने बोला था, क्वेश्चन में तो हमें नाइन एम का फॉर्म चाहिए, है ना, नाइन एम का फॉर्म चाहिए। तो यहाँ पे उसी फॉर्म में एक्सप्रेस कर देखते हैं, नाइन और एम के लिए क्या लिखेंगे, थ्री क्यू क्यूब, ठीक है, ताकि इसको गुना करने के बाद यही आ जाए, समझ रहे हैं, जहाँ equal to nine M, bracket में क्या लिखेंगे, वेयर एम जो है वो क्या है, थ्री क्यू क्यूब है, ठीक है, इतना तो एक तो हो गया। फिर case two, when R equal to one, तो इस केस में ए क्यूब क्या आ जाएगा, twenty seven Q cube plus R one डालेंगे तो twenty seven Q square plus R one डालेंगे तो यहाँ पर आएगा नाइन क्यू plus one. तो यहाँ से आप नाइन कॉमन लीजिए तो three q cube plus three q square plus nine common गया तो क्यू और यहाँ पे प्लस वन अलग से बचा हुआ है, तो इसको हम लिख सकते हैं नाइन एम प्लस वन, जहाँ पे एम क्या है, where m is three q cube plus three q square plus one, one नहीं प्लस क्यू। ठीक है, ये हो गया केस टू। और केस थ्री भी इसी तरीके से शो करेंगे। Case three when r equal to two, तो ए क्यूब क्या हो जाएगा, a cube equal to twenty seven q cube plus, थोड़ा पेन का कलर पलटते हैं ताकि इजीली आइडेंटिफाई हो पाए, चलिए ब्लू ले लेते हैं, twenty seven q cube plus r क्या डाल रहे हैं, टू डाल रहे हैं यहाँ पे, तो ट्वेंटी सेवन टू जा fifty four q square plus यहाँ पे फिर टू डालेंगे तो टू जा फोर, तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स क्यू प्लस फिर जब यहाँ पे टू डालेंगे तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, टू का क्यूब एट होता है। नाइन को कॉमन लीजिए तो three q cube plus nine six जा fifty four q square plus nine four जा क्यू प्लस एट, इसको फिर से क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे, तो नाइन एम प्लस एट, और जहाँ पे एम क्या है, where m is m equal to लिखेंगे m equal to three q cube plus six q square plus four q, ठीक है, ये हो जाएगा एम। तो आप देख रहे हैं किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का जो क्यूब है वो इसका फॉर्म क्या होता है, नाइन एम का फॉर्म होता है, या फिर नाइन एम प्लस वन का फॉर्म होता है, या फिर नाइन एम प्लस एट का फॉर्म होता है। ठीक है, यही चीज़ हमें यहाँ पे प्रूफ करने के लिए बोला गया था। तो समझ में आ गया ये क्वेश्चन। तो बस यही है ये पांच क्वेश्चन पहले एक्सरसाइज में। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पांचों क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और जैसे मैंने समझाया है वैसे एक बार आप खुद भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर एंड करते हैं। और ये तो जो होमवर्क है ये भी आप कर लीजिएगा, और कोई भी अगर डाउट आता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन कमेंट सेक्शन में आप पूछिए। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द अगले एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ maths का और चैप्टर नंबर वन, इसका पार्ट टू आज होने वाला है, ठीक है। इसका पहले पार्ट में हमने Euclid Division Lemma के ऊपर सॉल्व किया था एक्सरसाइज एक्सरसाइज 1.1 हमने पिछली वीडियो में सॉल्व किया था। अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्लेलिस्ट का, वहाँ पर जाके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 1.2 सॉल्व करेंगे और उससे रिलेटेड जितना भी थ्योरीज है, क्या क्या क्वेश्चन एक्स्ट्रा बन सकते हैं वो भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो आज का हमारा थ्योरी है the fundamental theorem of arithmetic, ये चीज़ हमें समझना है, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने Euclid Division Lemma समझा, इस क्लास में हमें the fundamental theorem of arithmetic समझना है। अब ये थ्योरम क्या बोलता है क्या नहीं बोलता है वो समझने से पहले दो वर्ड समझेंगे हम लोग। एक होता है प्राइम नंबर क्या होता है वो समझेंगे, और कंपोजिट नंबर क्या होता है वो समझेंगे। लेकिन प्राइम और कंपोजिट समझने से पहले एक वर्ड समझेंगे जिसको बोलते हैं फैक्टर्स। फैक्टर क्या होता है, ठीक है। किसी भी नंबर का फैक्टर, मान लीजिए यहाँ पे ट्वेल्व है, किसी भी नंबर का फैक्टर वो नंबर होता है जो उसको डिवाइड कर दे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम टू लिखे तो क्या टू ट्वेल्व को डिवाइड कर देगा? बिल्कुल डिवाइड कर देगा। तो बोलते हैं हम लोग two is the factor of twelve. इसी तरीके से थ्री भी एक फैक्टर हो गया ट्वेल्व का, फोर भी एक फैक्टर हो गया ट्वेल्व का, ठीक है, सिक्स भी एक फैक्टर हो गया, वन भी एक फैक्टर हो गया क्योंकि वन भी तो डिवाइड कर देगा ट्वेल्व को, ट्वेल्व भी एक फैक्टर हो गया, ट्वेल्व भी तो डिवाइड कर देगा ट्वेल्व को, ठीक है। तो ये सब ऐसा नंबर जो किसी नंबर को डिवाइड कर दे उस नेचुरल नंबर को हम लोग फैक्टर बोलते हैं, ठीक है। ये सब नेचुरल नंबर है। चलिए, तो फैक्टर समझ गए हम लोग। अब यहाँ पे एक चीज़ और चीज़ नोटिस कीजिए कि अब आप सोच रहे होंगे कि अगर हम कोई भी नंबर लिखे, मान लीजिए यहाँ पे फोर्टीन लिखते हैं, तो इसका कम से कम वन तो फैक्टर होगा ही, इसमें तो दिमाग नहीं लगाना है। और जो नंबर होता है, जैसे कि यहाँ पे फोर्टीन है तो फोर्टीन, ये फोर्टीन भी इसका फैक्टर होगा ही। तो किसी भी नंबर का कम से कम दो फैक्टर तो होता ही है, बीच में और भी कोई सारा फैक्टर होगा उसमें दिमाग नहीं लगाना है। फिलहाल आप सिर्फ इतना समझिए कि किसी भी नंबर का कम से कम दो फैक्टर हमेशा होता है। वो दोनों फैक्टर कौन है? एक तो हो गया वन और दूसरा हो गया वो नंबर इटसेल्फ। समझे कि नहीं समझे? अब आप प्राइम नंबर कंपोजिट नंबर समझने के लिए तैयार हो चुके हैं। तो प्राइम नंबर क्या होता है, लिखते हैं प्राइम नंबर। प्राइम नंबर ऐसा नंबर होता है जिसका सिर्फ दो ही फैक्टर्स हो, ओनली टू फैक्टर्स। वो दो फैक्टर कौन सा होगा समझ ही गए होंगे आप। एक होता है वन और दूसरा होता है नंबर इटसेल्फ। अगर कोई भी नंबर जिसका सिर्फ दो ही फैक्टर हो, मतलब वो सिर्फ वन के टेबल में आए और आए और खुद के टेबल में आए, तो वो नंबर को प्राइम नंबर बोलेंगे, ठीक है, उस नेचुरल नंबर को। और दूसरा है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट नंबर ठीक प्राइम नंबर का ऑपोजिट है। वो नंबर जो प्राइम नहीं होता है वो कंपोजिट होता है, ऐसे भी बोल सकते हैं, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, number which has more than two factors.
More than two factors. दो फैक्टर तो सबका होता है, जिसका दो से ज़्यादा फैक्टर हुआ वो कंपोजिट नंबर कहलाएगा। समझे कि नहीं समझे ये बात को? चलिए, और ये सब नेचुरल नंबर बोलते हैं, ठीक है, सब नेचुरल नंबर के ऊपर काम हो रहा है। और साथ ही साथ ये भी समझिए कि ये जो वन होता है ना, वन ना ही प्राइम नंबर है और ना ही कंपोजिट नंबर है। इतना चीज़ आप बेसिक बात ध्यान रखेंगे, ठीक है, इसको कहीं नोट डाउन करके रख लीजिएगा। चलिए अब हम समझने के लिए तैयार तैयार हो चुके हैं फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक। उससे पहले आप मुझे चलिए कुछ एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है टू, बताइए टू प्राइम नंबर है या फिर कंपोजिट नंबर है? तो टू का टू किसका किसका टेबल में आता है? वन का टेबल में आता है और टू का टेबल में आता है, और किसी का टेबल में आता है नहीं। तो यहाँ पे सिर्फ दो ही फैक्टर है, तो ये हो गया प्राइम नंबर। सोच के बताइए थ्री कौन सा नंबर है, प्राइम है कि कंपोजिट है? तो थ्री का भी सिर्फ दो ही फैक्टर है, वन और थ्री, तो ये भी एक प्राइम नंबर है। एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पर हम लिख रहे हैं फिफ्टीन, बताइए प्राइम है कि कंपोजिट है? तो फिफ्टीन देखिए वन का टेबल में आता है, थ्री का टेबल में आता है, फाइव का टेबल में आता है। अब हमें दो से ज़्यादा फैक्टर दिख गया, आगे दिमाग नहीं लगाना है, सीधा डायरेक्टली बोल देंगे ये क्या है, कंपोजिट नंबर है। समझ रहे हैं बात का गहराई को? चलिए अब समझते हैं फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक। लेकिन उससे भी पहले यहाँ पे एक फैक्टर ट्री है, इसको भी समझा ही देते हैं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन कैसे कैसे बनता है वो देख लेते हैं। फैक्टर ट्री में क्या होता है कि हम लोग किसी भी नंबर को फैक्टराइज करना स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे three two seven six zero है, तो इसको सबसे छोटा नंबर से फैक्टराइज करना स्टार्ट कीजिए। अब कोई बोलेगा वन से फैक्टराइज करेंगे तो फिर यही तो आ जाएगा, तो वन से करना बेवकूफ़ी होगा। आप क्या कीजिए, टू से स्टार्ट कर दीजिए। टू से स्टार्ट करेंगे तो one six three eight zero आएगा, फिर ये टू का टेबल में जाएगा तो टू से ही दीजिए। ऐसे करते करते हम चलते जाएंगे, ठीक है, और ये फैक्टर ट्री फॉर्म होता जाएगा। अब एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा बनेगा देखिए। एग्जाम में क्या करेंगे, आपको कहीं पे एक स्पेस ब्लैंक दे देंगे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये यहाँ पे उन्होंने ब्लैंक छोड़ दिया, यहाँ पे उन्होंने एक्स लिख दिया, ठीक है, बोलेंगे फाइंड एक्स। तो आप एक्स दो तरीके से निकाल सकते हैं। जब भी आपको देखिए कहीं अगर ऐसा लिखा हुआ है one six three eight zero और यहाँ पे है टू और यहाँ पे है एक्स, आपको एक्स फाइंड आउट करना है, तो आप क्या करेंगे टू से इसको कैंसिल आउट कर देंगे। जब भी ऊपर नीचे का रिलेशनशिप हो तो याद रखिएगा वहाँ पे क्या करना है, आपको डिवाइड करना है, समझ रहे हैं। इसको डिवाइड करेंगे तो टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू नाइन जा eighteen, zero, eight one nine zero आ जाएगा, ये हो जाएगा एक्स, समझ रहे हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, चलिए इसका उठाते हैं। मान लीजिए आपको यहाँ पे y लिख दिया है और यहाँ पे ऐसे ऐसे करके यहाँ पे थ्री लिख दिया और यहाँ पे लिख दिया वन थ्री सिक्स फाइव, बोला फाइंड y। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको दो नंबर हॉरिजेंटली दिख रहा है, यहाँ पे आप क्या करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो भी आएगा वो यहाँ पे आ जाएगा आंसर। मतलब ऊपर नीचे का अगर रिलेशनशिप हो तो क्या करना है, डिवाइड करना है, और अगर दोनों नंबर में रिलेशनशिप हॉरिजॉन्टल है तो क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। इतना सा बात आप याद रखेंगे, काम बन जाएगा। चलिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन उठाते हैं तो काफ़ी क्लियर होगा। ये देखिए CBSE सैम्पल क्वेश्चन पेपर में ये दिया गया था दो हज़ार सत्रह में।
बोला गया है complete the following factor tree and find the composite number x. यहाँ पे एक्स बोला गया है निकालने, वाई भी निकालने और जेड भी निकालने, पूरा फैक्टर ट्री कंप्लीट करना है। तो बताइए सबसे पहले जेड से स्टार्ट करते हैं, हमेशा नीचे से स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है, ईजी होता है। तो जेड निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे दोनों नंबर ऊपर नीचे है तो बताइए क्या करना है, डिवाइड करना है। सेवन से इसको काट दीजिए, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो ये आ गया फिफ्टी थ्री, जेड आ गया फिफ्टी थ्री, ठीक है। यहाँ पे हमें वाई निकालना है, तो वाई निकालने के लिए ये दोनों रिले दोनों नंबर हॉरिजॉन्टली है, तो क्या करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई। थ्री फाइव जा फिफ्टीन का फाइव कैरी वन, फिफ्टीन और वन सिक्सटीन का six carry one, twenty five carry two five, तो फाइव फाइव सिक्स फाइव आ गया वाई, ठीक है। अब हमें चाहिए एक्स, तो एक्स कैसे निकालेंगे बोलिए, ये टू और ये नंबर जो है हॉरिजॉन्टली रिलेटेड है, तो यहाँ पे दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो टू फाइव जा टेन का जीरो कैरी वन, ट्वेल्व और वन थर्टीन का थ्री कैरी वन, इलेवन का वन कैरी वन और टेन, तो one zero one three zero इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ऐसा करके क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है इस फैक्टर ट्री के ऊपर, और कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा। तो इतना समझ गए ये फैक्टर ट्री क्या है, कोई क्वेश्चन कैसा आएगा। अब हम लोग आप आते हैं फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक में। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक क्या बोलता है कि अगर आप किसी भी नंबर को फैक्टराइज करें, फॉर एग्जांपल यहाँ पे थ्री टू सिक्स जीरो वही जो फैक्टर ट्री में नंबर था उसी को अगर फैक्टराइज किया गया तो ये आया। फैक्टराइज करना आता है ना, कोई मान लीजिए छोटा नंबर उठाते हैं, मान लीजिए यहाँ पे हम उठाते हैं ट्वेंटी फोर, इसको अगर फैक्टराइज कोई करने बोले तो आप कैसे करेंगे, टू ट्वेल्व जा, फिर टू सिक्स जा, फिर टू थ्री जा, तो हम लोग ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं two into two into two into three, या फिर इसको छोटे रूप में लिख सकते हैं टू का पावर थ्री इंटू थ्री। इसी को बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। ये सब पे ध्यान दीजिएगा, इसको बोला जाता है प्राइम फैक्टराइजेशन। इस चैप्टर में बहुत बार ये टर्म यूज होगा। तो इतना साफ करते रहें तो ये आप क्या कर रहे हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पे three two seven six zero का प्राइम फैक्टराइजेशन किया गया तो इतना सारा नंबर आया, ठीक है। Two into two into two into three into three into five into seven into thirteen, काफ़ी बड़ा आया है। इसको थोड़ा छोटा करके लिखा गया two cube three square five seven thirteen, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस कीजिए कि अगर आप मान लीजिए आप इस नंबर को फैक्टराइज करते हैं three two seven six zero और मान लीजिए आपका ये आंसर आया, ठीक है, और आपने आपको फ्रेंड आपने आपका फ्रेंड को बोला कि आप भी इसको फैक्टराइज करो three two seven six zero, prime factorization करो इसका, तो उसका भी जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, यही आएगा। ऐसा नहीं है कि उसका आंसर कुछ अलग आएगा, ठीक है। एक ही सेंस में अलग हो सकता है, वो सेंस क्या है कि वो चाहे तो इसका ऑर्डर चेंज कर सकता है, वो चाहे तो इसको ऐसे लिख सकता है थ्री स्क्वायर टू क्यूब, आगे पीछे लिख सकता है into seven into five into thirteen, ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही चेंज वो कर सकता है, बाकी जो नंबर्स है वो सब सेम होंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन तो है वो क्या है, यूनिक है, ठीक है। आप प्राइम फैक्टर किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन को आप चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, और ये सब जो नंबर है आप देख रहे हैं, ये थ्री है, ये टू है, ये सेवन है, फाइव है, थर्टीन। आप एक चीज़ नोटिस करेंगे तो ये सभी क्या है, प्राइम नंबर्स है। तो किसी भी हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी कंपोजिट नंबर को, यहाँ पे वही लिखा है लेज़र पॉइंटर उठाते हैं। Fundamental theorem of Arithmetic बोलता है कि एवरी कंपोजिट नंबर, ठीक है, मतलब जिसका दो से ज़्यादा फैक्टर्स हो, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, कैन बी एक्सप्रेस्ड, यानी उसको हम लोग फैक्टराइज करके लिख सकते हैं as a product of primes, ऐसे प्राइम्स के प्रोडक्ट में लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। और ये जो फैक्टराइजेशन है वो क्या है, यूनिक है। यूनिक समझे, आप करें, आपका कोई फ्रेंड करे, कोई टीचर करे, सबका आंसर यही आने वाला है। एक चीज़ छोड़ के, वो चीज़ क्या है, apart from the order in which the prime factors occur. आप सिर्फ ऑर्डर आगे पीछे लिख सकते हैं, ये टू आगे सेवन आगे, किसी को भी आगे पीछे लिख सकते हैं, लेकिन ये जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो यूनिक होगा, ये सभी नंबर सब सेम होंगे। बातें कराई को समझ रहे कि नहीं समझ रहे? इसी को बोलते हैं Fundamental Theorem of Arithmetic. तो ये स्टेटमेंट भी आप तैयार करेंगे, कभी-कभी ये पूरा स्टेट करने के लिए आ जाता है एग्जाम में एक मार्क्स के लिए, तो आपको ये याद करके जाना है। चलिए, तो ये चीज़ हमने समझ लिया और देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। आगे यहाँ पे यही यूनिक वर्ड को समझाया गया है, तो ये तो हमने समझ लिया कि आप two into three into five into seven लिखे या फिर three into five into seven into two, ये दोनों सेम है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। अब हम बात करेंगे Fundamental Theorem of Arithmetic का कुछ एप्लीकेशंस के ऊपर, ठीक है। वो एप्लीकेशंस क्या है चलिए देखते हैं। सबसे पहला आता है एग्जाम्पल नंबर फाइव पे। इसमें लिखा हुआ है कि consider the numbers four to the power n. ये कोई नंबर का कोई कंसिडर कीजिए, फोर का पावर एन है, जहाँ पे एन कोई नेचुरल नंबर है, और बोला गया है check whether there is any value of n for which four to the power n ends with the digit zero. अब ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए कुछ स्पेशल ट्रिक है। देखिए, आपको ये नंबर दिया गया है four to the power n, जहाँ पे एन क्या है, नेचुरल नंबर, मतलब फोर का पावर वन भी हो सकता है, फोर का पावर टू भी हो सकता है, फोर का पावर थ्री भी हो सकता है, ठीक है। पावर में देख रहे हैं वन टू थ्री, ऐसे कुछ भी हो सकता है फोर का पावर नेचुरल नंबर्स में। तो बोला क्या है कि क्या कोई फोर का पावर ऐसा भी होगा जहाँ पे इसको हम अगर पूरा मल्टीप्लाई करके लिखे तो लास्ट डिजिट जीरो आएगा, क्या कोई ऐसा भी पावर होगा क्या, ये पूछा जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम फोर का पावर वन तो फोर ही आएगा, फोर का पावर टू सिक्सटीन आएगा, फोर का पावर थ्री सिक्सटी फोर आएगा। क्या ऐसा कोई फोर का पावर होगा क्या जिसको तोड़ने का बाद जो भी यहाँ पे नंबर मिले उसका लास्ट डिजिट जीरो हो, ऐसा होगा क्या? तो ऐसा तो ये सवाल का मतलब है, ठीक है। सवाल समझ गए। अब हम समझेंगे इसको करेंगे कैसे, ठीक है, इसका लॉजिक समझिए। देखिए, कोई भी डिजिट, कोई भी नंबर जिसका लास्ट डिजिट जीरो होता है, इसका मतलब आप समझ जाएंगे कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ट्वेंटी, ट्वेंटी का लास्ट डिजिट जीरो है ना, ये लास्ट डिजिट जीरो है, इससे हम ये समझ रहे हैं कि इस नंबर में ट्वेंटी में कहीं ना कहीं टेन होगा, टेन इसका एक फैक्टर होगा, ठीक है। और टेन इसका एक फैक्टर होगा मतलब टेन का मतलब क्या है, टू इंटू फाइव, टू और फाइव भी इसके फैक्टर होंगे ट्वेंटी के। मतलब आप सिर्फ इतना बात को याद रखिए कि जब भी लास्ट डिजिट जीरो बोला जाए तो आप ज़रूर समझिएगा कि इसका जब प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहे होंगे तो उसमें ज़रूर टू और फाइव आना चाहिए, क्योंकि टू और फाइव मिलके ही टेन बनता है और टेन से ही जीरो जाता है किसी भी नंबर में, समझ रहे हैं। तो जब भी लास्ट डिजिट जीरो है हमें सबसे पहले चेक करना है कि उसका प्राइम फैक्टराइजेशन में टू और फाइव है कि नहीं। तो चलिए इसको हम करके दिखाते हैं। आ, यहाँ पे इसका सॉल्यूशन करते हैं एग्जाम्पल फोर का।
Example 4 में लिखा है 4 टू द पावर एन, तो प्राइम फैक्टराइजेशन हम करेंगे। Prime factorization of 4 to the power n equal to, अब 4 का यहाँ, 4 का यहाँ पे कीजिए प्राइम फैक्टराइजेशन, 2 का टेबल से दीजिए, 2 2 जा, ठीक है, और 2 से 1 जा, मतलब दो बार 2 है तो 2 का स्क्वायर हो गया और बाहर में है एन, मतलब 2 to the power two n, ठीक है। पावर जो भी रहे इससे हमें क्या मतलब, ठीक है ना। हम ये देख रहे हैं कि इसका जो प्राइम फैक्टराइजेशन है उसमें प्राइम फैक्टर सिर्फ क्या है, 2 है, इसमें 5 तो है ही नहीं एक भी बार, तो क्या इसका जो लास्ट डिजिट होगा वो 0 होगा क्या, नहीं होगा। तो सिंस यहाँ पे लिख देंगे एक लाइन में कि since, uh, prime factorization of 4 to the power n does not contain, uh, does not contain क्या नहीं है इसमें, does not contain 5 comma 4 to the power n can not end with, can not end with 0 for any natural number, for any natural number n, ठीक है। कोई भी n का वैल्यू आप यहाँ पे डाल दीजिए, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लास्ट में डिजिट 0 आएगा ही नहीं किसी भी शर्त पे, ठीक है, क्योंकि इसमें एक 5 है ही नहीं। चलिए अब यहाँ इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा और एक सम, अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए आपको क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम कर दिया, 25 का पावर n, बताइए क्या n का कोई ऐसा वैल्यू आप डाल सकते हैं जिससे कि ये लास्ट डिजिट 0 दे? तो आप ऐसे सोचेंगे 25 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, कितना आ रहा है 5 5 जा, तो ये आ गया 5 का स्क्वायर मतलब 5 का पावर टू एन। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन में 5 तो है लेकिन 2 नहीं है। हमें पता है 0 पाने के लिए एक 2 भी होना चाहिए और एक 5 भी होना चाहिए, तभी एक 0 बनता है, ठीक है। सिर्फ 2 होने से भी काम नहीं चलेगा, सिर्फ 5 होने से भी काम नहीं चलेगा, तो ये भी लास्ट डिजिट 0 नहीं देगा, तो सेम रीजन यहाँ पे भी देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे डज नॉट कंटेन, हम लोग यहाँ इस, इस केस में यहाँ पे, यहाँ पे 2 लिख रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें 2 नहीं है। समझ रहे बात गहराई। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं एक्सरसाइज से, सेम टाइप का क्वेश्चन है, आपको वहां से चीज अच्छे से समझ में आएगा। Exercise 1.2 देखिए क्वेश्चन नंबर 5 इसी फॉर्मेट में है। क्वेश्चन नंबर 5 में बोला गया है कि चेक कीजिए वेदर 6 का power n can end with the digit 0 for any natural number n। तो ये तो आप देख के ही बता सकते हैं, 6 का पावर एन है यानी इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो 2 इंटू थ्री आएगा, समझ रहे हैं, 6 का प्राइम फैक्टराइजेशन 2 3 जा, इसलिए 2 और 3 एन। अब ये आ गया 2 का पावर एन इंटू 3 का पावर एन। बताइए ये क्या डिजिट 0 देगा किसी भी एन का वैल्यू के लिए? तो आप बोलेंगे कि यहाँ पे सर 5 नहीं है और हमें पता है 0 बनाने के लिए 2 और 5 दोनों होना चाहिए, तो 2 तो है लेकिन 5 नहीं है, इसीलिए ये किसी भी हालत में 0 नहीं देगा, समझ रहे हैं? तो इसको लिखेंगे कैसे, बस वही तरीका है हम लोग का फिर से। Question number 5, prime factorization प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 6 का power n equal to two into three to the power n, मतलब 2 का पावर n इंटू 3 का पावर n, इतना लिखेंगे। अब लास्ट में वही लाइन चिपका देंगे, सिंस प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 6 का power n does not contain, uh, does not contain, इसमें क्या नहीं है, 5, therefore, uh, it can not end with 0, therefore it can not end with 0 for any natural number, natural number n। कोई सा भी नेचुरल नंबर आप यहाँ पर डाल लीजिए, इसका मजाल नहीं है कि ये लास्ट डिजिट 0 दे दे। समझ गए, इस तरीके से कर लेंगे। चलिए अब यहाँ पे, अ, क्वेश्चन नंबर 5 तो हमने कर लिया, एक क्वेश्चन और हमें दिख रहा है जो आप कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 भी, अ, लगे हाथ निपटा देते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 में बोला गया कि एक्सप्लेन कीजिए कि क्यों ये नंबर एंड ये नंबर, ये दोनों ही नंबर क्यों कंपोजिट नंबर है, ये हमें बताना है। हमने अभी समझा कि कंपोजिट नंबर वो नंबर होता है जिसका मोर देन 2 फैक्टर्स हो, वन और इटसेल्फ, ठीक है, ये दो को छोड़ के और भी कोई फैक्टर होता है कंपोजिट नंबर में, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको कैसे करेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 को हाथ लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 ये रहा। तो क्या था सवाल, इसको नोट डाउन करते हैं। सबसे पहले इसको प्रूफ करते हैं कि ये कैसे कंपोजिट नंबर है। 7 11 13, तो हियर 7 इंटू 11 इंटू 13 और क्या था, प्लस 13 है, ये नंबर दिया हुआ है हमें। अब यहाँ पे आप थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कीजिए, ठीक है, ये प्लस को हटाना है आपको यहाँ से। तो आप क्या करेंगे, इन दोनों नंबर में क्या कॉमन है, 13 कॉमन है, तो 13 कॉमन निकाल लीजिए। तो बचा क्या, 7 इंटू 11 बचा प्लस 1 बचा, तो यहाँ पे क्या आ गया, 13, आ, 77 और प्लस 1 78। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ये पूरे नंबर का, ये पूरा जो नंबर है इसका दो फैक्टर है, 13 और 78। इतना तो हम बोल ही सकते हैं। 78 को तोड़ेंगे तो और भी नए से नए नए फैक्टर्स मिल जाएंगे इस नंबर के, लेकिन हम सिर्फ इतना नोटिस कर पा रहे हैं यहाँ पे कि ये जो पूरा नंबर है, ये पूरा नंबर इसका ये दो फैक्टर है 13 और 78, जो कि 1 और नंबर इटसेल्फ से डिफरेंट है। तो सिंस, यहाँ पे बस एक लाइन जोड़ देंगे, since, uh, the above number, since the above number has factors, has factors other than 1 and itself, uh, the number is a composite number. बात कह को समझ रहे हैं? देखिए, ये पूरा नंबर हमें प्रूफ करने बोला गया था, कंपोजिट नंबर प्रूफ कीजिए। हम जानते हैं कंपोजिट नंबर वो नंबर होता है जिसमें वन और वो नंबर को छोड़ के और भी कोई एक फैक्टर होना चाहिए। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि थर्टीन इसका एक फैक्टर है, सेवेंटी एट इसका एक फैक्टर है, ठीक है, क्योंकि हम इस नंबर को इन दोनों का प्रोडक्ट में एक्सप्रेस कर दे रहे हैं, मतलब ये दोनों इसका फैक्टर है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वन को छोड़ के और नंबर को, इस पूरे नंबर को छोड़ के दो हमें एक एक्स्ट्रा फैक्टर मिल रहा है। तो इसी से प्रूव होता है कि इसका मोर देन टू फैक्टर्स है, इसीलिए ये एक कंपोजिट नंबर है। समझ गए? इसी तरीके से जो इसका सेकंड पार्ट है इसको भी कर सकते हैं, seven into six seven six five four three two one और प्लस फाइव। चलिए कर लेते हैं। Again seven into six into five into four into three into two into one और प्लस क्या था, फाइव। आप समझ ही गए हैं, जहाँ पर प्लस दिखा वहाँ से आपको इन दोनों नंबर में से कुछ कॉमन निकालना है। बताइए क्या कॉमन लेंगे? बहुत अच्छे, तो seven into six into four into three into two into one नहीं लिखते हैं और प्लस वन ही आ गया, फाइव निकल गया तो वन, ठीक है। तो फाइव यहाँ को सॉल्व कीजिए, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, मल्टीप्लाई कीजिए, फोर टू जा eight, sixteen, four eight eight zero ten, one zero zero eight और प्लस वन तो वन जीरो जीरो नाइन। तो यहाँ पे भी हमें दिख रहा है कि इसमें वन और नंबर को छोड़ के दो एक्स्ट्रा फैक्टर है, एक तो फाइव है और एक तो वन जीरो जीरो नाइन है। तो इसमें भी वही लिख देंगे कि since it has a factor other than one and itself, therefore it is a composite number. समझ गए? ये लाइन लास्ट में चिपका देंगे। इजी क्वेश्चन होता है और ये अक्सर रिपीट होते रहता है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स हमने निपटा दिया। चलिए आगे मूव करते हैं और थ्योरी पे आते हैं। तो हम यहाँ तक देख चुके थे, अब आते हैं एग्जाम्पल नंबर सिक्स में, ठीक है। आ, लिखा है कि find the LCM and HCF of six and twenty by prime factorization method. हमने इसी चैप्टर में एचसीएफ निकालना तो सीख लिया है बाय Euclid Division Algorithm. अब यहाँ पे फिर से हम एचसीएफ और एलसीएम निकालना सीखेंगे बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। ये चीज़ आपने क्लास फाइव सिक्स में भी किया कर रखा होगा, फिर भी यहाँ पे एक बार दिया गया है। तो देखिए बहुत लोगों को ये आता होगा, जल्दी से इसको रिकैप कर लेते हैं। देखिए जब भी आपको प्राइम फैक्टराइजेशन लिखा हुआ है तो आपको क्या करना है, प्राइम फैक्टराइज कर लेना है सिक्स का। तो सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करेंगे, टू थ्री ज़ा, तो सिक्स को हमने लिख दिया टू इंटू थ्री, ठीक है, पावर वन नहीं लिखने से भी होता। अब ट्वेंटी को फैक्टराइज कीजिए, ट्वेंटी को कैसे फैक्टराइज करेंगे, टू टेन जा। अब बहुत बच्चे यहाँ पर जोश में आके ऐसा नहीं करके ऐसे कर देंगे, फोर फाइव जा, तो ये गलत हो जाएगा। आपको यहाँ पे प्राइम नंबर से ही करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन इसको बोला जाता है। फोर से नहीं कर सकते आप, फोर प्राइम नहीं है, टू से स्टार्ट कीजिए पहले आप। तो टू टेन जा, फिर टू से दीजिए, टू फाइव जा, अब फाइव तो नहीं जाएगा, फाइव खुद ही एक प्राइम नंबर है, तो टू टू फाइव। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी को देख रहे हैं, टू टू फाइव, यानी टू दो बार है तो टू स्क्वायर इंटू फाइव, ठीक है। तो हमें ये सब मिला। एक बार इरेज करते हैं पूरा, देखिए फाइनल हमें मिला सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन ये और ट्वेंटी का प्राइम फैक्टराइजेशन ये। अब आपको निकालना है H C F, highest common factor. तो फैक्टर का मतलब वो नंबर जो इसको डिवाइड कर देना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो कौन सा डिवाइड कर देगा, ये जो टू है ये दोनों को डिवाइड कर देगा। मतलब आप इस वर्ड पे मत जाइएगा, हाईएस्ट लिखा है तो आपको हाईएस्ट पावर लेना है, ये सब गलत धारणा है, ठीक है। आपको ये फैक्टर वर्ड से समझना होगा। फैक्टर मतलब हमेशा छोटा नंबर होता है। एलसीएम में जो वर्ड होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मल्टीपल में हमेशा बड़ा नंबर होता है, ठीक है, फैक्टर में छोटा होता है। तो टू का पावर वन है, टू का पावर टू है, कॉमन है, ठीक है, तो छोटा पावर ले लेंगे, टू का पावर वन, ये आ गया। और कुछ कॉमन है क्या, नहीं, तो ये टू ही हो गया एच सी एफ। समझ में नहीं आ रहा थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा, ठीक है, थोड़ा पेशेंस रखिएगा। देखिए अब एलसीएम निकालने में एलसीएम का फुल फॉर्म क्या है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अब आप सोचेंगे कि चलिए कॉमन देखते हैं कौन सा कौन सा है, टू का पावर वन और टू का पावर टू, और मल्टीपल है तो इसमें आपको क्या लिखना पड़ेगा, बड़ा वाला चीज़ लिखना पड़ेगा। तो टू का पावर टू हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, एलसीएम निकालने के लिए। थ्री, थ्री क्या कॉमन है, अब बोलेंगे यहाँ तो थ्री है ही नहीं, तो इसको आप लिख सकते हैं थ्री का पावर जीरो करके लिख सकते हैं यहाँ पे आप। तो थ्री का पावर जीरो है, मतलब यहाँ पे आपको बड़ा वाला लेना पड़ेगा, थ्री का पावर वन, वो हमने ले लिया यहाँ पे, ठीक है। फिर फाइव, फाइव क्या कॉमन है दोनों में, नहीं है, यहाँ पे फाइव है, इसमें फाइव नहीं है, इसमें भी फाइव है, फाइव का पावर जीरो है यहाँ पे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फाइव का पावर वन ले लेंगे। तो ये अंडरस्टूड होता है। तो आप इतना तो समझिए कि जब आप एलसीएम निकाल रहे होंगे तो आपको सभी नंबर लिखना है और जो नंबर कॉमन है उसका हाईएस्ट पावर लिखना है। तो ऐसा करके आप एलसीएम निकाल लेंगे। मतलब यहाँ पे देखिए अच्छे से लिखा हुआ है। तो आप सिंपल सा बात इतना सिर्फ याद रखेंगे कि जब आप एचसीएफ निकाल रहे हैं तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेना है, यानी आपको यहाँ पे स्मॉलेस्ट पावर लेना है of each common prime factor. जो कॉमन है उसका स्मॉलेस्ट फैक्टर लीजिए और काम खत्म कीजिए। लेकिन जब आप एलसीएम जब निकाल रहे हैं तो आपको क्या करना है, ग्रेटेस्ट पावर लेना है ऑफ ईच प्राइम फैक्टर, भले ही वो कॉमन हो या फिर ना हो, सब प्राइम फैक्टर का ग्रेटेस्ट पावर ले लीजिए, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल करेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। और फिलहाल आप यहाँ पे ये भी एक रूल याद कर लीजिए कि किसी भी दो नंबर का अगर आप एचसीएफ और एलसीएम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो दोनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन के इक्वल होता है, ठीक है। अब ये क्या है क्या नहीं है थोड़ी देर में समझ लेंगे। चलिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल नंबर सेवन बोला गया है कि find H C F of 96 and 404। ये दो नंबर का एच सी एफ निकालना है बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। चलिए कर लेते हैं। तो 96 का प्राइम फैक्टराइजेशन किया हमने, इतना पाया। 404 का प्राइम फैक्टराइजेशन किया हमने तो इतना पाया, ठीक है। तो एच सी एफ निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो कॉमन है उसका स्मॉलेस्ट पावर लेते हैं। तो कॉमन ये टू है और ये टू है, तो इसका स्मॉलेस्ट पावर कितना है, टू का पावर टू, मतलब फोर हो गया एच सी एफ।
समझ रहे हैं, ये आ गया फोर, समझ गए इतना। चलिए अब इसी में कुछ और भी ऐड किया हुआ है, बोला गया कि hence, hence find their LCM. अब आपको ये एचसीएफ को यूज करके एलसीएम निकालना है, ठीक है। लैंग्वेज का मतलब ये निकल रहा है आपको, आप चाहे तो एलसीएम तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, हम लोग का जो ये वाला तरीका है जैसे इन्होंने निकाला है, लेकिन हमने यहाँ पे ऐसे नहीं निकालना है क्योंकि यहाँ पे हेंस लिखा हुआ है, आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, ठीक है। हमें पता है H C F into L C M equal to क्या होता है, ninety six into four zero four. कोई भी दो नंबर का एच सी एफ और एल सी एम को मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। हमें एल सी एम निकालना है तो ninety six into four zero four divided by H C F यानी फोर, काट दीजिए इसको वन जीरो वन, मल्टीप्लाई कीजिए तो नाइन्टी सिक्स वन जा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स वन जा नाइन्टी सिक्स, ठीक है, ये आ जाएगा आंसर इसका। तो इतना सा आपको कर देना है, समझे ये फॉर्मूला का यूज। चलिए आते हैं एग्जाम्पल नंबर एट में। अच्छा ये भी बात याद रखिएगा, ये जो फॉर्मूला है H C F L C M, H C F into L C M equal to A into B, ये सिर्फ दो नंबर पे ही अप्लाई होता है। अगर कहीं तीन नंबर लिखा हुआ है, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे तीन नंबर है, इन तीनों नंबर का अगर एच सी एफ और एल सी एम मल्टीप्लाई करेंगे तो तीनों, तीनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन के बराबर होगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ये जो फॉर्मूला है ये सिर्फ दो नंबर पे ही अप्लाई करता है। चलिए एग्जाम्पल नंबर एट देखते हैं। बोला गया कि find H C F and L C M of ये यूजिंग प्राइम फैक्टराइजेशन। तो सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लिया, two into three, seventy two का ये और वन ट्वेंटी का ये। चलिए निकाल देते हैं, बताइए एच सी एफ क्या होगा। कॉमन देखिए टू है यहाँ पे, टू है यहाँ पे और टू है यहाँ पे। कॉमन का स्मॉलेस्ट पावर यानी टू होगा सिर्फ, इन टू। और कुछ कॉमन है थ्री थ्री थ्री, हाँ तो थ्री का स्मॉलेस्ट पावर कितना है, थ्री का पावर वन स्मॉलेस्ट पावर है थ्री। और कुछ कॉमन है नहीं है, तो टू थ्री या सिक्स, ये सिक्स हो गया एच सी एफ। और एल सी एम निकालना है तो आप सब प्राइम फैक्टर नोट डाउन कीजिए। सबसे पहले टू एक प्राइम फैक्टर है, थ्री एक प्राइम फैक्टर है और फाइव एक प्राइम फैक्टर है, तीनों का, ठीक है। उसके बाद हाईएस्ट पावर नोट कीजिए, टू का हाईएस्ट पावर कितना है थ्री, थ्री का हाईएस्ट पावर कितना है तीनों में टू, और फाइव का हाईएस्ट पावर कितना है तीनों में वन, ठीक है। तो टू टू ज़ा फोर और थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स और फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। थ्री सिक्सटी आ गया एल सी एम। तो यहाँ पे भी आ रखा है लोग का, एच सी एफ ये रहा सिक्स और थ्री सिक्सटी। अब यहाँ पे वही फिर से यहाँ पे लिख दिया, इन लोगों ने भी लिखा है कि नोटिस कीजिएगा कि तीनों नंबर का जो आप मल्टीप्लाई करेंगे और H C F L C M को मल्टीप्लाई करेंगे तो वो दोनों इक्वल नहीं होंगे, ठीक है। वो जो ये फॉर्मूला जो था, ये जो येलो से हाईलाइट किया हुआ, ये सिर्फ दो नंबर पे ही अप्लाई होता है, ए और बी, ठीक है, तीन नंबर पे अप्लाई नहीं होगा। चलिए तो यही था पूरा थ्योरी। अब हम एक्सरसाइज करने के लिए एलिजिबल है। क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। Express each number as a product of its prime factor. इन सब का प्राइम फैक्टराइजेशन करना है तो हम एक तो कर देते हैं, बाकी तो आप कर ही लेंगे। चलिए कौन सा कर दें, हाँ, क्वेश्चन नंबर चलिए फोर कर देते हैं आपके लिए। फाइव जीरो फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। तो एक्सरसाइज, तो आप उम्मीद करते हैं आप एक कॉपी तो बना ही लिए होंगे, ठीक है। तो जैसे जैसे हम बोलते हैं वैसे वैसे करते चलिएगा, और जो जो हम होमवर्क दें वो आप वीडियो खत्म करने के बाद जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। Exercise 1.2 Q.No. 1 का फोर, नंबर है five zero five, five double zero five. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो फाइव डबल जीरो फाइव हमेशा स्मॉलेस्ट से स्टार्ट कीजिए, ईजी रहेगा। टू का टेबल में ये आएगा, नहीं आएगा। थ्री का टेबल में आएगा तो फाइव प्लस फाइव टेन, थ्री का टेबल में भी नहीं आएगा। फोर का टेबल में देख के ही लग रहा है नहीं आएगा। फाइव का टेबल में बिल्कुल आएगा। फाइव से देते हैं वन डबल जीरो वन। अब चलिए, अब फाइव तक हमने चेक कर लिया। अब, अब ये वन जीरो वन थ्री का टेबल में आएगा क्या? तो जो पहले ही हमने चेक किया है कि वो फाइव जीरो फाइव नहीं आ रहा था, तो ये वन जीरो वन भी थ्री का टेबल में नहीं आएगा, ठीक है। इससे हम लोग का मेहनत बच जाता है। आप, आप फाइव से आगे चेक कीजिए, क्या सिक्स का टेबल में आएगा? नहीं, देख के लग रहा है नहीं आएगा। सेवन का टेबल में आएगा क्या? चलिए चेक करते हैं। सेवन थ्री जा, सॉरी, सेवन वन जा सेवन, थर्टी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, हाँ सेवन का टेबल में आ रहा है ये। तो सेवन वन जा सेवन, तीन बचा तीस, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, दो बचा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो सेवन से हो गया, एट में तो नहीं आएगा, नाइन में आएगा क्या? थ्री में नहीं आया तो नाइन में भी नहीं आएगा, टेन में नहीं, इलेवन में आएगा, हाँ इलेवन से जा रहा है ये, इलेवन वन जा इलेवन और थ्री बचा थर्टी थ्री, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और थर्टीन वन जा दे दीजिए। तो देयरफॉर फाइव डबल जीरो फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन आ गया five into seven into eleven into thirteen, इतना कर दिए, सवाल खत्म, ठीक है। चलिए करने का तरीका समझे, ये तो आपको आता ही होगा, आप कर ही लेते किसी ना किसी तरीके से, लेकिन ऐसे चेक करते हैं, ठीक है, ये तरीका होता है, इसे इस प्रोसेस से आप आगे बढ़ेंगे तो आपको इजी लगेगा थोड़ा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, find LCM and HCF of the following pair of integer. दोनों का एलसीएम एचसीएफ निकालना है एंड वेरीफाई भी करना है कि ये एलसीएम इंटू एचसीएफ क्या प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स के इक्वल हो रहा है कि नहीं। तो चलिए कोई एक हम करते हैं, कौन सा करें, चलिए लास्ट वाला उठाते हैं, टू का थ्री करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का थ्री दिया गया है three three six into fifty four and fifty four, three three six and fifty four. चलिए तो यहाँ पे एक रफ लाइन खींचते हैं, थ्री थ्री सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, टू से दीजिए, टू वन जा, टू सिक्स जा, टू एट जा, टू एट जा, फोर जा, टू फोर जा, टू जा, two twenty one, three seven seven one. तो three three six equal to लिख सकते हैं टू का power one two three four, into three into seven. Fifty four को लिख सकते हैं क्या, फिफ्टी फोर का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, टू ट्वेंटी सेवन जा, फिर थ्री नाइन जा, फिर थ्री थ्री जा और थ्री वन जा, तो टू इंटू थ्री का पावर थ्री लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो एच सी एफ निकालना है हमें, H C F of three hundred thirty six and fifty four equal to, जो कॉमन है वो लिखिए पहले, टू कॉमन है और थ्री कॉमन है, और स्मॉलेस्ट पावर डाल दीजिए वन, और यहाँ पे भी वन, सिक्स आ गया H C F. L C M निकालिए three three six and fifty four का क्या होगा, सब प्राइम फैक्टर लिखिए आप, पहले टू लिखे, फिर थ्री लिखे, फिर सेवन लिखे, ठीक है, दोनों में जो भी है सब लिख दीजिए। फिर हाईएस्ट पावर लिखिए, टू का पावर फोर हो गया यहाँ पे, थ्री का पावर थ्री हो गया, समझ रहे, ये और ये लिख दिया हमने इरेज करके, सेवन भी लिख दिया। अब मल्टीप्लाई करते हैं, टू टू जा, टू का पावर फोर कितना होता है, आ, ये रहा यहीं पे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, तो ये हो गया सिक्सटीन, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा twenty seven into seven, multiply करना है इसको, तो यहाँ पे कर लेते हैं sixteen twenty seven, seven six जा forty two, four eleven twelve three, four three two into seven, seven two जा fourteen, carry one, twenty one, twenty two, carry two, three zero two four. और हमें वेरीफाई भी करने बोला गया था, तो हियर पहले निकाल लेते हैं L C M into H C F कितना आता है, तो three zero two four into six, तो सिक्स फोर ज़ा twenty four, carry two, twelve two, fourteen का फोर, कैरी वन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, इतना आ गया। और थ्री थ्री, और यहाँ पे निकालते हैं product of numbers, product of numbers equal to three three six into fifty four, इसको भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे करते हैं three three six fifty four, four six ज़ा twenty four, carry two, fourteen four, carry one, thirteen, five six ज़ा थर्टी, कैरी थ्री, फिफ्टीन थ्री एटीन का एट, कैरी वन, सिक्सटीन, तो फोर फोर इलेवन का वन, कैरी वन, एट वन, तो ये आ रहा है मेरा वन एट वन फोर फोर। तो ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, तो therefore L C M into H C F equal to product of numbers, हमने वेरीफाई कर दिया। अगर मान लीजिए किसी का सेम नहीं आता ना, तो वो समझ जाते कि उनका जरूर कहीं एलसीएम और एचसीएफ निकालने में मिस्टेक हुआ है, नहीं तो वो प्रोडक्ट गलत तरीके से कर रहे हैं। ये सेम आना ही पड़ेगा हमेशा, ठीक है। चलिए तो ये हमने कर लिया क्वेश्चन नंबर टू का टू, और आप इतने समझदार तो है ही, आप वन और थ्री खुद से कर लेंगे, ठीक है। और हम करेंगे भी तो ये काफ़ी बोरियत हो जाएगा, एक ही चीज़ रिपीट करना है। और ये भी वन जो हम छोड़ दिए, वन का वन टू थ्री और ये फाइव कर लीजिएगा होमवर्क के लिए। और कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, वहाँ पे हेल्प कर देंगे, ठीक है। चलिए question number three, find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method. अब तीन नंबर है, इनका एलसीएम एचसीएफ निकालना है, तो ये भी तो आपको आता ही है। आ, चलिए कोई एक हम कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा, टू कर देते हैं, थोड़ा बड़ा बड़ा नंबर दिख रहा है, थ्री का टू हो रहा है। नंबर है सेवनटीन ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी नाइन, ये तो सभी प्राइम नंबर्स दिख रहा है। चलिए सबका प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। तो सेवनटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन, ये तो किसी का टेबल में आता ही नहीं है, तो सेवनटीन सेवनटीन ही होगा, सेवनटीन इंटू वन लिख देते हैं। चलिए ट्वेंटी थ्री को भी ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते हैं, ट्वेंटी थ्री इंटू वन ही लिख दिए। ट्वेंटी नाइन को भी ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते हैं, twenty nine into one. H C F निकालते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, कॉमन क्या है तीनों में, कुछ कॉमन नहीं है, या फिर बोल सकते हैं वन कॉमन है। जब कुछ कॉमन नहीं होता है तो वन कॉमन लेते हैं हम लोग, ठीक है। और चलिए लोएस्ट पावर भी वन ही है तो वन आ गया एच सी एफ, दो बार क्या लिखने का जरूरत, एच सी एफ हो गया वन। और एल सी एम निकालना है तो सब फैक्टर लिखिए, सेवनटीन भी लिखिए, ट्वेंटी थ्री भी लिखिए और ट्वेंटी नाइन भी लिखिए। और इन तीनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, कर लेते हैं। इन तीनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आप पाएंगे one one three three nine, ठीक है। बस इतना ही करना था आपको, कुछ है नहीं इस सवाल में। क्वेश्चन नंबर वन और टू आप कर लें, थ्री और कर लेंगे आप होमवर्क के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या लिखा हुआ है, given that H C F of this one and this one is nine, दो नंबर का एच सी एफ आपको दे दिया है नाइन है, फाइंड एल सी एम, एल सी एम निकालना है। तो क्या आप इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करके और आगे का प्रोसेस करेंगे? नहीं, आपका, आपको ये लैंग्वेज समझना होगा कि ये लोग चाह रहे हैं कि आप फॉर्मूला यूज करके इस सवाल को करें, क्योंकि आपको एच सी एफ दे रहा है, ठीक है। चलिए करते हैं फोर। तो we know, we know हमें पता है कि H C F into L C M equal to product of numbers, यानी ए इंटू बी होता है। तो एच सी एफ हमें यहाँ पे कितना दिया है, नाइन दिया है, तो नाइन लिखते हैं। नाइन इंटू एल सी एम हमें निकालना ही है, और प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स कितना है, three zero six, three zero six into six five seven, ठीक है, यही है सिक्स फाइव सेवन कर लेते हैं। और एल सी एम इक्वल टू आ गया three zero six into six five seven by nine. Cancel out कर दीजिए किसी को, आ, ये कटेगा क्या, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो इम्प्लाइज एल सी एम आ रहा है हमारा L C M equal to इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद, हम्म, आपको मिलेगा डबल टू डबल थ्री एट, ठीक है। चलिए, और क्वेश्चन नंबर 5 और 6 हमने पहले ही कर लिया है, तो आप वहाँ से नोट डाउन कर लेंगे। आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। लिखा है कि there is a circular path around a sport field. एक कोई स्पोर्ट फील्ड है और उसके जो चारों तरफ क्या है, सर्कुलर पाथ है, ठीक है, गोलाकार रास्ता है। Sonia takes 18 minutes to drive one round on the field. Sonia को 18 मिनट लगता है यहाँ से स्टार्ट करके वापस फिर यहाँ पे आने में। While Ravi takes 12 minutes for the same. और एक लड़का है उसको भी 12 मिनट लगता है पूरा राउंड मार के आने में, ठीक है। एक को 18 मिनट और एक को 12 minute. Suppose they both start at the same point, दोनों एक साथ स्टार्ट करते हैं, एक ही जगह से स्टार्ट करते हैं, and go in the same direction, और एक ही डायरेक्शन में चलते हैं। After how many minutes will they meet again at the starting point, तो कितनी देर बाद दोनों वापस यहाँ पे मिलेंगे। मतलब बोलने का मतलब है कि देखिए सोनिया को ज़्यादा टाइम लग रहा है, इसका मतलब ये स्लो है और रवि फास्ट है, तो इसका मतलब हम समझ रहे हैं कि जो रवि है वो पहले राउंड कंप्लीट कर लेगा, सोनिया थोड़ा पीछे पीछे रहेगी, ठीक है। रवि जब यहाँ पहुँच जाएगा तो सोनिया यहीं तक पहुँची होगी, फिर एक पल ऐसा है कि रवि फिर इसको ओवरटेक करेगा, ठीक है ना। तो ऐसा कौन सा वो पल आएगा कि जब वो दोनों एक साथ होंगे स्टार्टिंग पॉइंट पे, वो टाइम पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपको इस, ऐसे सवाल में आपको क्या करना होता है, एलसीएम निकालना होता है। तो इन दोनों नंबर का आप एलसीएम निकालेंगे और काम खत्म हो जाएगा। 7, तो हियर एलसीएम ऑफ, अ, 12 और 18 हमें निकालना है। तो चलिए फाइंड आउट करते हैं। 12 का प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए तो 2 इंटू टू इंटू थ्री आएगा आपका। 18 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो 3 का स्क्वायर इंटू, ऐसे लिख देते हैं, पहले 2 लिखते हैं, 2 इंटू थ्री का स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो एलसीएम निकालने के लिए आप सभी, अ, प्राइम फैक्टर्स लिखेंगे और उसका हाईएस्ट पावर लिख देंगे। तो टू टू ज़ा फोर और थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स। तो दोनों नंबर का एलसीएम 36 आ रहा है, तो इस, इसका मतलब ये है कि ये दोनों 36 मिनट्स बाद वापस स्टार्टिंग पॉइंट पे मिलेंगे, ठीक है। तो लास्ट में आप ये कंक्लूजन लिख देंगे कि therefore after 36 minutes they will meet again at the starting point. चलिए, तो यही था, फिर इसी के साथ ही एक्सरसाइज एंड हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको एक्सरसाइज अच्छे से समझ में आ गया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, जिसमें से ये तीनों क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेरी हाई चांसेस है इन तीनों में से किसी एक क्वेश्चन का आने का, 2 मार्क्स के लिए आता है ये सब क्वेश्चन। एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करना चाहेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके previous year question board exam में बहुत बार आ चुका है। बोला गया है कि can two numbers have 18 as their HCF and 380 as their LCM। क्या कोई दो नंबर ऐसा हो सकता है क्या जिसका एचसीएफ 18 हो और एलसीएम 380 हो?
तो ऐसा हम ऐसे टेस्ट कर सकते हैं। देखिए जब भी दो नंबर का जो एच सी एफ होता है ना और उसका जो एल सी एम होता है, ये दोनों हमेशा एक दूसरे को डिवाइड करता है, ठीक है, काट देता है। तो देखते हैं क्या यहाँ पे एटीन थ्री एटी को डिवाइड कर पाता है कि नहीं, काट पाता है कि नहीं। तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स बच गया टू जीरो, एटीन वन जा एटीन, रिमाइंडर आ गया टू, ये तो डिवाइड नहीं कर पाया। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा नो। ऐसा कोई, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि ऐसा कोई दो नंबर हो जिसका एच सी एफ एटीन हो और एल सी एम थ्री एटी हो, ठीक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपसे रीजन भी पूछा है कि क्यों नो है, तो आप लिख सकते हैं आ, कि since LCM of any two positive integers is always divisible by the HCF of those two positive integers, ठीक है, but here 380 is not divisible by 18, ठीक है, hence this is not possible, समझे। तो ऐसे करके एंड करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए फिर एंड करते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा एक्सरसाइज अच्छे से समझ में आ गया होगा, और जो जो हम होमवर्क दिए वो आप जरूर करें, ठीक है। और जो भी डाउट आता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ ली पूछ सकते हैं आप। और आप चाहे तो टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे एक टेलीग्राम ग्रुप भी है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी सारे टेन के स्टूडेंट हैं वहाँ पे, वो आपको जरूर हेल्प कर देंगे, आप भी किसी का डाउट वहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, तो आप जरूर उस पर चाहे तो ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए, आने वाले दिनों में आपको काफ़ी class 10 के वीडियोस आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगे। और आप जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कीजिए, वहाँ पे काफ़ी सारे class 10 से रिलेटेड वीडियोस आपको मिलेंगे। साइंस का हो गया, इंग्लिश का हो गया, एस एस टी हो गया, ये सब आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा और आपको जरूर हेल्प भी पहुँचेगा। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द अगले पार्ट में। अगले पार्ट में हम लोग करेंगे Exercise 1.3। तब तक के लिए good bye and take care. Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं आ, class 10 maths का chapter 1 का Exercise 1.3, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें इरेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ना है। इरेशनल नंबर्स क्या होता है आपने क्लास 9 में पढ़ा ही होगा, अभी भी थोड़ा रिकैप करेंगे। और आपने ये भी जानना होगा कि जो रैशनल नंबर्स है और जो इरेशनल नंबर्स है ये दोनों मिलके real numbers फॉर्म करते हैं, ठीक है। इस सेक्शन में हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे root two, root three, root five या फिर इन जनरल कोई भी रूट पी ये कैसे इरेशनल नंबर है इसको हम लोग प्रूफ करेंगे, ठीक है। ये मेन काम है हमारा। और देखिए बताया गया है इरेशनल नंबर क्या होता है, तो ये ठीक रैशनल नंबर का अपोजिट होता है कि कोई भी नंबर एस अगर इरेशनल है इसका मतलब उसको पी बाई क्यू के फॉर्म में कैन नॉट बी रिटन, उसको ऐसा नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे पी और क्यू इंटीजर्स है और Q not equal to zero है।
समझ में आ रहा है? क्योंकि रैशनल में क्या होता है कि कैन बी रिटन, इरेशनल में कैन नॉट बी रिटन, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल देखिए इरेशनल नंबर का, ये है irrational number root two, root three, जिसका भी रूट ना निकले वो तो इरेशनल होता ही है। पाई भी एक इरेशनल नंबर है, और यहाँ पे ये जो डेसिमल एक्सपेंशन आप देख रहे हैं ये भी एक इरेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग है, आपने क्लास नाइन में पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये हमने समझा एक बेसिक Introduction. अब हम देखेंगे कि कैसे रूट टू इरेशनल है, लेकिन उससे भी पहले एक थ्योरम देखेंगे, थ्योरम 1.3, ठीक है। इसका सिर्फ स्टेटमेंट हमें देखना है, प्रूफ एग्जाम के सिलेबस में नहीं है। और स्टेटमेंट भी काफ़ी ईजी है। बोला गया कि अगर p कोई प्राइम नंबर है, फॉर एग्जांपल थ्री, तो अगर p ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो p a को भी डिवाइड करेगा, जहाँ पे a कोई पॉजिटिव इंटीजर है। अब इसको समझना काफ़ी आसान है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, कोई भी एक नंबर उठाते हैं, कोई भी एक प्राइम नंबर ले लीजिए थ्री। अब ऐसा नंबर लिखिए किसका स्क्वायर को थ्री डिवाइड करता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम यहाँ पे लिख रहे हैं एटी वन, एटी वन किसका स्क्वायर है, नाइन का स्क्वायर है। तो ये स्टेटमेंट बोलता है कि अगर p ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो यही जो p है वो a को भी डिवाइड करेगा, यानी नाइन को भी डिवाइड करेगा। तो हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है, ठीक है। क्योंकि देखिए p अगर a स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, यहाँ पे आप क्या समझ रहे हैं, p अगर a स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब a स्क्वायर में a स्क्वायर का जो प्राइम फैक्टराइजेशन होगा उसमें कहीं ना कहीं p होगा, p एक फैक्टर होगा और भी कई सारा फैक्टर होगा, ठीक है, उसमें कहीं ना कहीं p होगा। तो ये a स्क्वायर जो है उसमें ये आया है, तो a में भी तो कहीं ना कहीं p होगा, क्योंकि फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक बोलता है कि जो प्राइम नंबर यहाँ पे प्रेजेंट है वो प्राइम नंबर यहाँ पे भी होगा। स्क्वायर करने से सिर्फ पावर इंक्रीज होगा, लेकिन प्राइम नंबर तो प्रेजेंट होगा कम से कम। बात क्या को समझ रहे हैं? तो सिंपल सा बात है कि अगर, अगर p जो है वो a स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो ये p जो है वो a को भी डिवाइड करेगा। सिर्फ इतना सा बात आप दिमाग में रखिए, इसका यूज कैसे करना है अभी हम बताते हैं, ठीक है। चलिए इसको यहाँ से इरेज कर देते हैं। तो पहले यहाँ पे सबसे पहले थ्योरम दिया गया है, थ्योरम 1.3 थ्योरम या फिर एज एग्जांपल भी ले सकते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा कि prove root two is irrational. कैसे रूट टू इरेशनल नंबर है, तो इसको प्रूव करना सीखेंगे। देखिए, और ऐसे सवाल को हम लोग सॉल्व करने के लिए एक मेथड को यूज करते हैं जिसको बोलते हैं proof by contradiction, contradiction method बोलते हैं। अब ये क्या होता है चलिए समझते हैं। तो सवाल है कि proof root two is irrational, चलिए देखते हैं, इसको हम करके रखे हैं पहले से ही। तो कॉन्ट्राडिक्शन मेथड में हम क्या करते हैं कि हम लोग ठीक उल्टा काम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमें रूट टू को प्रूव करना था इरेशनल, लेकिन हम यहाँ पे इसको एज्यूम कर लेंगे लेट रूट टू क्या है, रैशनल है, ठीक है, इसी को कॉन्ट्राडिक्शन मेथड बोलते हैं। अब चूंकि रूट टू रैशनल है, इसका मतलब रूट टू को हम लोग ए बाई बी के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, जहाँ पे ए और बी क्या है, को प्राइम है, ये हमने मान लिया। को प्राइम बोले तो आ, ये दोनों का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, ए और बी और यहाँ पे नहीं कटेंगे, ठीक है। मतलब हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि एच सी एफ ऑफ ए और बी, ए और बी का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो वन है, कोई कॉमन फैक्टर ही नहीं है ए और बी में, ठीक है, इसको बोलते हैं को प्राइम होना।
अब यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये लाइन मिला हमें, और उसके बाद स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करके ए स्क्वायर हमने निकाल लिया, इतना आया। यहाँ तक समझ में आ गया आपको। अब देखिए, अब आपसे कोई पूछे कि क्या ए स्क्वायर टू से डिविजिबल है, तो आप लिखेंगे कि ए स्क्वायर का वैल्यू कितना है, टू बी स्क्वायर, तो यहाँ पे आप टू बी स्क्वायर डालेंगे बाई टू, तो ये तो टू टू का कट गया, आ गया बी स्क्वायर। हाँ बिल्कुल टू से डिविजिबल है, तो देयरफॉर हम लिख दिए कि A square is divisible by two. ये लाइन समझ में आ गया। अब वो थ्योरम क्या बोलता है, अगर ए स्क्वायर टू से डिविजिबल है, टू प्राइम है, यानी ए भी डिविजिबल होगा टू से, तो A is divisible by two, ये भी समझ में आ गया। चलिए अब ए चूंकि टू से डिविजिबल है, यानी ए को हम लोग कोई टू का मल्टीपल लिख सकते हैं, ठीक है, ए में कहीं ना कहीं टू है, तो let A equal to two M है, जहाँ पे एम कोई इंटीजर है, ठीक है। अब फ्रॉम वन we get, अब हम क्या करेंगे, ए का जो वैल्यू है A equal to two M, इसको हम इस इक्वेशन में डाल देंगे। थोड़ा गंदा हो रहा है, इसको इरेज कर लेते हैं एक बार फिर से। हम्म। ये जो ए का वैल्यू है इसको हम लोग इक्वेशन वन में पुट कर देंगे, तो यहाँ पे ए डालेंगे कितना, टू एम, तो ये रहा टू एम का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर टू बी स्क्वायर इधर जैसा का तैसा है। फिर इसको थोड़ा सॉल्व आउट कर लेंगे, जैसे कि फोर एम स्क्वायर होगा यहाँ पे, और यहाँ पे हो जाएगा टू बी स्क्वायर, तो ये टू टू जा कट जाएगा, तो B square equal to two M square, ये आ गया हमारा। अब ये लाइन देख के आप क्या बोल सकते हैं कि जो बी स्क्वायर है वो भी किससे डिविजिबल है, टू से डिविजिबल है, यानी बी जो है वो भी टू से डिविजिबल होगा बाई थ्योरम, ठीक है। तो हमने क्या क्या प्रूफ कर दिया इतना देर में। सबसे पहला बात हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया कि ए जो है वो टू से डिविजिबल है, यहाँ पे हमने प्रूफ, प्रूफ किया कि बी जो है वो भी टू से डिविजिबल है, यानी both A and B are divisible by two, समझ गए। लेकिन हमने तो यहाँ पे क्या माना है कि ए और बी क्या है, को प्राइम है, तो यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया। तो this contradicts our assumption that A and B are co prime, ठीक है। इसका मतलब हमारा जो एजम्पशन था ये रॉन्ग था, रूट टू जो है वो रैशनल नहीं है, रूट टू क्या है, इरैशनल है। तो इस मेथड से अगर हम किसी चीज़ को प्रूव करते हैं, इसको बोलते हैं मेथड ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन, यही तरीका होता है। एक बार रिकैप करते हैं, बेसिक बेसिक चीज़ क्या है आपको याद रखना है यहाँ से। देखिए सबसे पहले जब भी आपको इस टाइप का सवाल मिलेगा तो आप उल्टा एज्यूम करेंगे, इसको रैशनल मान लेंगे, ठीक है। फिर इसको ए बाई बी के फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे और ये लाइन लिखना कंपलसरी है कि ए और बी यहाँ पे आप को प्राइम मान रहे हैं, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके ए स्क्वायर को ऐसा एक्सप्रेस कर दीजिए। तो इस लाइन से समझ में आ गया कि ए स्क्वायर टू से डिविजिबल है, यानी ए टू से डिविजिबल है। अब ए चूंकि टू से डिविजिबल है तो ए को हमने टू एम मान लिया, ठीक है। अब ये वैल्यू को इसमें फिर से सब्स्टिट्यूट कीजिए और फाइनली बी स्क्वायर को ऐसे एक्सप्रेस कर दीजिए, ठीक है। अब इस लाइन से समझ में आ रहा है कि बी स्क्वायर टू से डिविजिबल है, यानी बी टू से डिविजिबल है, ठीक है। तो दोनों ही टू से डिविजिबल हो गया, यानी यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया, यानी हमारा एजम्पशन रॉन्ग था, रूट टू इरेशनल है, ठीक है। तो इतना स्टेप आप याद रखेंगे। चलिए अब यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर नाइन में बोला गया है कि प्रूफ कीजिए रूट थ्री जो है वो इरेशनल है, तो इसको भी उसी तरीके से करेंगे। सबसे पहले हम मानेंगे क्या, लेट अस एज्यूम, यहाँ पे हम चेंज करते जाते हैं, Let us assume root three is irrational, ठीक है। अब यहाँ पे आप रूट थ्री को ए बाई बी मान लेंगे, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे रूट थ्री आएगा, a square equal to three b square आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या साबित हो रहा है कि जो ए स्क्वायर है वो किससे डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है, यानी ए भी थ्री से डिविजिबल है। अब ए चूंकि थ्री से डिविजिबल है तो हम ए को थ्री एम मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री एम सब्सटीट्यूट कीजिए, यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे भी चेंज होगा, यहाँ पे थ्री था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन में, तो यहाँ पे एक थ्री बच जाएगा। तो इससे क्या साबित हो गया कि बी स्क्वायर जो है वो थ्री से डिविजिबल है, यानी बी भी थ्री से डिविजिबल है, ठीक है। तो बोथ ए और बी क्या किससे डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है, तो इससे तो कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया, यानी हमारा मानना गलत था, जो रूट थ्री है वो रैशनल नहीं इरेशनल है। समझ गए, इजी लग रहा है। चलिए तो इसको ऐसे करके आप नोट डाउन कर लीजिए, बार बार प्रैक्टिस कीजिए, आपको ये दिमाग में बैठा लेना है, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं। आगे आपने क्लास नाइन में ये भी पढ़ा होगा, कुछ बच्चों ने कुछ भी नहीं पढ़ा होगा तो यहाँ पे पढ़ लेंगे, ठीक है। क्लास नाइन में ये पढ़ाया गया था कि जो सम हो या फिर डिफरेंस हो किसका, रैशनल और इरेशनल नंबर का, वो हमेशा इरेशनल होता है। बोलने का मतलब है एक रैशनल नंबर लीजिए टू, एक इरेशनल नंबर लीजिए मान लीजिए रूट टू, तो इन दोनों का सम या फिर इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है, वो हमेशा क्या होता है, इरेशनल होता है दोनों ही केस में। अब ये कैसे इरेशनल होता है इसको प्रूव करना सीखेंगे अभी हम लोग, ठीक है। और दूसरा पॉइंट में लिखा गया है प्रोडक्ट और quotient of a non zero rational and irrational is irrational. अब प्रोडक्ट निकाल लीजिए टू इंटू रूट टू का, ठीक है, या फिर क्वोशेंट निकाल लीजिए टू बाई रूट टू, ठीक है, ये दोनों ही केस में क्या होगा, इरेशनल होगा। अब ये भी कैसे होगा इसको हम लोग प्रूव करना सीखेंगे, ये चीज़ हमें देखना है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल नंबर टेन में आप देख पा रहे हैं कि एक रैशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर का जो डिफरेंस है वो कैसे इरेशनल है इसको प्रूव करने के लिए बोला गया है। तो काफ़ी आसान है ये, देखिए ये आ, हमने अभी देखा था रूट टू कैसे इरेशनल है, रूट थ्री कैसे इरेशनल है, तो ये प्रूफ करने का तरीका और इसका प्रूफ करने का तरीका थोड़ा अलग है, ठीक है। इसको प्रूफ करना थोड़ा ईजी है, इसको प्रूफ करना थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ जाता है। चलिए देखते हैं कैसे ईजी है ये। हम्म, लेट अस अज्यूम, सबसे पहले कॉन्ट्राडिक्शन मेथड लगाइए कि हम लोग इसको, हमें इसको इरेशनल प्रूफ करना है तो हम इसको क्या मान लेंगे, let five minus root three is rational. अब चूंकि ये रैशनल है तो हम लोग इसको फटाक से क्या कर लेंगे, ए बाई बी के फॉर्म में एक्सप्रेस कर लेंगे, जहाँ पे ए और बी क्या है, को प्राइम है, वही ब्रैकेट में हम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद
খালি বদমাশি করতে কি খুঁজতে যাবে কি কি নিবা? কত নিচো চাকু নিচ্ছ তোমার বাটি তোমার বাটি কোথায় এখানে আছে? বাটি কই? বাটিটা কই তোমার? বাটি কই বাটি? দেখছি নাও দেখছো তাই তো তোমার বাটি ওখানে খুঁজলে পাবা কোথায় বাটির মনে থাকে তাই তো। হ্যাঁ?
अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको रूट थ्री का वैल्यू निकालना है। यहाँ से रूट थ्री का वैल्यू कैसे निकालेंगे, रूट थ्री को उधर भेज दीजिए और रूट थ्री को उधर भेज दीजिए और इधर फाइव को बुला लीजिए। अब इतना करने के बाद आपको यहाँ से रूट थ्री का वैल्यू निकाल लेना है। रूट थ्री का वैल्यू कैसे आएगा, देखिए रूट थ्री को उधर भेज दीजिए और ए बाई बी को इधर बुलाइए, five minus A by B equal to root three, यानी रूट थ्री क्या आ गया आपका, root three equal to five minus A by B, मतलब रूट थ्री इक्वल टू यहाँ पे एलसीएम ले लीजिए B five B minus A, ठीक है। अब इस इक्वेशन को आप ध्यान से देखिए, ये आपने क्या लिख दिया जाने अनजाने में, ठीक है, ये आपने यहाँ पे क्या लिख दिया, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये ए और बी ये सब क्या है, ए और बी सब तो इंटीजर्स है, तो यहाँ पे फाइव इंटू कोई भी नंबर डालेंगे, माइनस कोई भी नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे, डिवाइड बाई कोई भी नंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, जो भी मिलेगा कुछ ना कुछ फ्रैक्शन मिल जाएगा। फ्रैक्शन मिल जाएगा मतलब आपने इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा हुआ है, यानी ये जो है ये क्या है, रैशनल नंबर आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे हम लेफ्ट हैंड साइड में क्या देख रहे हैं, रूट थ्री, रूट थ्री तो इरेशनल है, तो इसका मतलब आपने जरूर यहाँ पे कुछ घोटाला कर दिया, समझ रहे बात का गहराई को। तो यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया। अब यही वही लिखा है यहाँ पे कि सिंस ए और बी इंटीजर है, तो ये जो five minus A by B ये चीज़ या फिर ये चीज़ बोल सकते हैं, ये रैशनल नंबर देगा।
तो इस हिसाब से तो रूट थ्री क्या हो गया, रूट थ्री भी रैशनल हो गया। लेकिन हमें पता है एक फैक्ट कि रूट थ्री क्या है, इरेशनल है। तो यहाँ पे क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन अराइज हो गया। तो कॉन्ट्राडिक्शन इसलिए अराइज हुआ क्योंकि हम, हमने जो एजम्पशन किया था वो क्या था, इनकरेक्ट एजम्पशन किया था यहाँ पे, ठीक है। तो root five minus root three rational नहीं है, बल्कि क्या है, फाइव माइनस रूट थ्री क्या है, इरेशनल है। तो समझे हमने कैसे प्रूफ किया इसको, तो ये तरीका भी आप ध्यान रखेंगे। सिर्फ समझिए इसको, अभी एक्सरसाइज में करेंगे एक बार फिर से। एग्जाम्पल नंबर इलेवन देखिए, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन के ऊपर क्वेश्चन है, बोला कि प्रूफ करिए कि ये इरेशनल है। तो वही फिर से हमारा अपना पेतरा लगाएंगे। तो let us एज्यूम ये क्या है, रैशनल। रैशनल है तो फटाक से हमने ये लाइन लिख दिया और ब्रैकेट में लिख दिया कि ए और बी को प्राइम है। यहाँ से रूट टू का वैल्यू निकाले, जो भी रूट में फंसा रहा है ना, इसके बाद उसका वैल्यू निकालना होता है। तो रूट टू का वैल्यू ये आ गया। तो यहाँ पे ए और बी इंटीजर्स है, यानी फिर से ये क्या हो गया, रैशनल नंबर हो गया, जबकि लेफ्ट हैंड साइड इरेशनल है। फिर से कॉन्ट्राडिक्शन पैदा हो गया, फिर से हमारा जो मानना था वो गलत था। तो थ्री रूट टू क्या है, इरेशनल है। इजी लग रहा है। चलिए कुछ एक्सरसाइज का क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर वन जो है ये तो आप कर ही लेंगे आराम से, रूट फाइव इरेशनल आप इसको कर लीजिएगा होमवर्क के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू हम करते हैं, प्रूफ करना है कि three plus two root five is irrational. चलिए इसको करते हैं। तो let us assume three plus two root five is rational, root five हमने ऑपोजिट अज्यूम कर लिया। अज्यूम करते ही therefore let three plus two root five equal to five लिखने का जगह बार बार थ्री लिख रहे हैं, equal to a by b where a and b are integers, where a and b are coprimes, ठीक है। अब यहाँ से रूट्स वाला जो नंबर है उसका वैल्यू निकालिए। तो टू रूट फाइव यार two root five equal to a by b minus three, ठीक है, यानी रूट फाइव इक्वल टू ये कितना आ जाएगा, a minus three b by two b, ठीक है, ये आ गया। तो since a and b are integers, चूंकि ए और बी इंटीजर्स है, therefore a minus three a minus three b by two b is a rational, is a rational number, implies root five is rational. तो इससे हमने प्रूफ कर दिया कि रूट फाइव रैशनल है, but this contradicts the fact that contradicts the fact that, हमें तो पता है कि रूट फाइव क्या है, इरेशनल है, ठीक है। Therefore our assumption was wrong, therefore our assumption was wrong, यानी therefore 3 plus 2 root five is not rational, is it is irrational, ठीक है। इतना लिख के आपको समझा देना है, बस काफ़ी होगा इतना, समझ गए इजी तरीके से। चलिए तो ये हमने कर लिया, ये भी हो, ये आप कर ही लेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, यहाँ से ये तो सेम टाइप का क्वेश्चन एग्जांपल जैसा ये भी आप कर लेंगे। ये हम कर देते हैं वन बाई रूट टू को प्रूफ करना है इरेशनल, आप चाहे तो इसको भी ट्राई कर सकते हैं। चलिए इसको हम करते हैं वन बाई रूट टू। तो let us assume that one by root two is rational. अब चूंकि रैशनल है तो therefore one by root two equal to a by b, where a and b are coprimes. इतना समझ गए। यहाँ से रूट टू का वैल्यू निकालिए, root two equal to b by a. अब since a and b are integers, a और बी इंटीजर्स है, तो therefore b by a is rational. तो बी बाई ए रैशनल है मतलब हमने क्या प्रूफ कर दिया, बी बाई ए किसके इक्वल टू है, रूट टू के, तो रूट टू हो गया इरेशनल, रूट टू हो गया rational. But this contradicts the fact, अब उसके बाद तो वही लाइन है, this contradicts the fact that root two is irrational. और ये कॉन्ट्राडिक्शन अराइज क्यों हुआ, क्योंकि हमने एजम्पशन गलत किया था। Therefore our assumption was wrong, assumption was wrong. जो रूट टू है is, sorry one by root two जो है इज क्या है, थोड़ा साफ से लिखते हैं। Therefore one by root two जो है इज इरेशनल।
समझ गए? इतना लिख के आपको समझा देना है और कुछ नहीं करना है बस। और जो क्वेश्चन नंबर 2 है ये आप कर ही लेंगे इसी तरीके से, क्वेश्चन नंबर 3 भी आप कर लेंगे। चलिए फिर यही था Exercise 1.3, छोटा सा है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हाँ, very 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 high chances है इसमें से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, जो होमवर्क दिए वो कीजिए, कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आप, ठीक है। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द एक और वीडियो में, 1.4 उसमें करेंगे, उसके बाद ये चैप्टर एंड हो जाएगा। तब तक के लिए good bye and take care. और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जो एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए bye bye and take care. Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं class 10 maths का chapter 1 का Exercise 1.4 लास्ट एक्सरसाइज, इसको ख़त्म करेंगे। और इस टॉपिक का नाम है revisiting rational numbers and their decimal expansion. छोटा सा टॉपिक है, इजी टॉपिक है, लेकिन क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, ठीक है। इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़े, एक बात आपको बताना था यहाँ पे। लास्ट, अ, क्लास में हमने Exercise 1.3 सॉल्व किया था, तो उसमें हमने ये तीनों क्वेश्चन देखा था। इस टाइप का क्वेश्चन तो हम सॉल्व कर लेंगे, लेकिन इस टाइप का क्वेश्चन छूट गया था, ठीक है। तो एक टाइप का क्वेश्चन हम उठाए हैं फिर से। जब आपको root three plus root five दोनों ही रूट में अगर कुछ दिया हो, मान लीजिए root P plus root Q, तब इसको इरेशनल प्रूफ कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसको भी आप सेम वे में प्रोसीड कर सकते हैं, सिर्फ एक ही डिफरेंस आएगा यहाँ पे। देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पे अज्यूम कर लेंगे कि let us suppose that root, laser pointer उठाते पहले। सबसे पहले तो आप अज्यूम करेंगे कि, आ, ये क्या है, रैशनल है। अब रैशनल है, अब तो क्या करेंगे, root three plus root five को ए बाई बी मान सकते हैं। अब यहाँ पे इन लोगों ने ए बाई बी ना मान के यहाँ पे सिर्फ ए माना हुआ है, वेयर ए इज रैशनल। आप दोनों ही तरीके से कर सकते हैं, हम बाद में भी करके दिखाए हैं यहाँ पे ए बाई बी से कैसे करेंगे। पहले आप सिर्फ इससे समझ लीजिए कि सिर्फ ए माने, ठीक है, इससे थोड़ा ईजी हो जाता है। तो देयरफॉर रूट थ्री का वैल्यू निकालिए यहाँ से, रूट थ्री या फिर रूट फाइव जो भी मन करे आपका, किसी एक का वैल्यू निकालिए, क्योंकि दोनों ही रूट में जनरली हम लोग क्या करते हैं, रूट वाले का वैल्यू निकालते हैं, तो दोनों में से किसी एक का वैल्यू निकाल लीजिए। तो इतना आ गया root three equal to A minus root five. अब ये जो रूट फंसा हुआ है इससे काम नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा स्टेप करना होगा हमें, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। ये यहाँ पे नया स्टेप आता है, जब दोनों ही रूट में फंसा रहे ना तो आपको ये स्टेप करना होगा, स्क्वायरिंग करना होगा। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो ये रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो गया, और यहाँ पे A minus B whole square का फॉर्मूला लग गया, A square plus B square minus two A B, ठीक है।
अब इस लाइन में देखिए कौन सा रूट में फंसा हुआ है, सिर्फ एक रूट फाइव ही रूट में फंसा हुआ है। तो आप क्या कीजिए, यहाँ से रूट फाइव का वैल्यू निकाल लीजिए। एक बार आप रूट फाइव का वैल्यू निकाल लेते हैं तो आपको ये मिल गया, या यहाँ पे ए रैशनल है यानी ये चीज़ रैशनल नंबर हो गया, लेकिन रूट फाइव तो इरैशनल है, तो ये कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, इसलिए हमारा एजम्पशन रॉन्ग था। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू यही बताना चाहते हैं कि जब भी आपको रूट दो रूट में क्वेश्चन मिले, ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये स्क्वायरिंग वाला स्टेप ध्यान में रखना है। चलिए अब बहुत बहुत के मन में ये सवाल आया कि root three plus root five को ए ना मान के हम लोग जैसे पहले कर रहे थे ए बाई बी मान के क्यों नहीं कर सकते हैं, तो उसको वैसे भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने कर रखा है, लेट अस अज्यूम दैट इसको हमने पहले रैशनल माना, फिर root three plus root five को ए बाई बी मान लिया हमने, जहाँ पे ए और बी को प्राइम है और b not equal to zero है। फिर यहाँ से जो आपको ठीक लगे रूट थ्री का वैल्यू निकालिए या फिर रूट फाइव का वैल्यू निकालिए, और ये स्टेप तो आपको करना ही पड़ेगा। आप यहाँ पे ए माने या फिर ए बाई बी माने, आपको यहाँ पे स्क्वायरिंग करना ही पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, यहाँ पे हमने स्क्वायर किया, पूरा फॉर्मूला लगा दिया a square minus two a b plus b square. अब इस लाइन में देखिए कौन सा रूट फंसा हुआ है, तो इस लाइन में ध्यान से देखने पर पता चलता है कि यहीं पे सिर्फ रूट फाइव फंसा हुआ है। तो आप अपना तरीके से जैसे भी करके यहाँ पे रूट फाइव का वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। तो रूट फाइव का वैल्यू यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस साइड क्या है, ए और बी इंटीजर्स है, तो ये हो गया पूरा रैशनल, लेकिन रूट फाइव है इरैशनल, फिर से कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब हमारा एजम्पशन रॉन्ग था। नीचे का लाइन तो आप लिख ही लेंगे, बस ये स्टेप आपको बताना था, स्क्वायरिंग वाला स्टेप ध्यान रखिएगा जब दोनों ही रूट में हो तो, ठीक है। यहाँ पे कोई नंबर भी आ गया, for example two root three या फिर थ्री रूट फाइव, जो भी रहे यही स्टेप फॉलो होगा, ठीक है। चलिए तो अब चलिए अब अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, revisiting rational numbers and their decimal expansion. Rational number को एक बार फिर से देखेंगे और उनका डेसिमल एक्सपेंशन क्या होता है क्या नहीं होता है वो देखेंगे, ठीक है। आपने क्लास नाइन में हो सकता है ये पढ़ा होगा कि रैशनल नंबर्स का जो डेसिमल एक्सपेंशन होता है वो क्या तो टर्मिनेटिंग होता है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होता है। समझ रहे हैं? टर्मिनेटिंग मतलब जैसे कि ये आप डेसिमल एक्सपेंशन देख रहे हैं zero point three seven five, five के बाद क्या कोई और नंबर है? नहीं है, तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन इसको बोलते हैं। नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है? फॉर एग्जांपल जैसे एक पेन उठाते हैं, ऐसे लिखा हुआ है zero point three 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 चलते जाएगा ये, तो ये क्या टर्मिनेटिंग है? नहीं, ये है नॉन टर्मिनेटिंग, लेकिन एक शर्त है यहाँ पे, ये क्या है यहाँ पे रिपीटिंग है कि थ्री यहाँ पे बार बार रिपीट हो रहा है। तो किसी भी रैशनल नंबर का जो डेसिमल एक्सपेंशन होता है वो क्या तो टर्मिनेट होगा, नहीं तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। ये दोनों फीचर फॉलो करना ही पड़ेगा उसको, ठीक है। अब आपके बुक में एक थ्योरम दिया गया है, थ्योरम 1.5, काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है और ईजी भी है। चलिए देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है कि let x be a rational number. मान लीजिए एक्स कोई रैशनल नंबर है और इसका डेसिमल एक्सपेंशन जो है वो क्या होता है, टर्मिनेट होता है, ठीक है। दो इन्फॉर्मेशन हमें दिया गया।
तो ये थ्योरम बोलता है कि अगर कोई रैशनल नंबर जिसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होता है तो वो रैशनल नंबर को हम लोग p by Q के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे p और q क्या है, को प्राइम है, मतलब और नहीं कटेंगे ये p और q। और जो q का जो प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे ना तो वो हमेशा इस फॉर्म में होगा, टू का पावर कुछ मान लीजिए m इंटू फाइव का पावर कुछ मान लीजिए n, ठीक है। M और n आगे पीछे हो सकता है, बस जनरल फॉर्म में लिखने का। तो बोला जा रहा है कि अगर किसी रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन अगर टर्मिनेट होता है ना तो उसका जो डिनोमिनेटर है उसका अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो वो हमेशा इसी फॉर्म में होगा, टू का पावर कुछ इंटू फाइव का पावर कुछ। यहाँ पे कोई और नंबर नहीं हो सकता है, थ्री का पावर कुछ यहाँ पे आएगा ही नहीं, आ ही नहीं सकता है, ठीक है। ये बात ये थ्योरम बोलता है, समझे इतना। चलिए अब इस थ्योरम के बेसिस पे एक सवाल करते हैं तो आपको और भी अच्छे से क्लियर होगा। चलिए देखिए ये क्वेश्चन है, लिखा हुआ है कि a rational number in its decimal expansion is this much three two seven point seven zero eight one. तो ये हम देख के समझ पा रहे हैं, बताइए ये क्या टर्मिनेटिंग है कि या फिर नॉन टर्मिनेटिंग है डेसिमल एक्सपेंशन। तो आप देख रहे हैं कि वन पे खत्म हो जा रहा है, तो ये है टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, ठीक है। What can you say about the prime factors of q when this number is expressed in the form p by q. तो ये नंबर को अगर हम p by q को फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे तो q के प्राइम फैक्टर्स के बारे में आप क्या बोल सकते हैं डिनोमिनेटर के बारे में। तो अभी हमने एक थ्योरम पढ़ा है, ये थ्योरम बोल रहा था कि अगर किसी का डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होता है तो उसका जो डिनोमिनेटर है यानी q जो है उसका प्राइम फैक्टर्स इस फॉर्म में होगा। तो वही बात हम यहाँ पे लिख देंगे कि three two seven point seven zero eight one is terminating decimal expansion, ठीक है। तो ये ऐसा रैशनल नंबर को रिप्रेजेंट करता है जिसका डिनोमिनेटर जो है वो इस फॉर्म में हो, two to the power m into five to the power n, ठीक है। ये दो बात हम यहाँ पे लिखेंगे। फिर गिव रीजन भी बोला गया है, तो हम लोग इसको पॉइंट हटा के नीचे टेन थाउजेंड लेंगे और इस टेन थाउजेंड को प्राइम फैक्टराइजेशन करके दिखा देंगे कि ये जो टेन थाउजेंड है उसमें सिर्फ टू और फाइव है, टू का पावर फोर और फाइव का पावर फोर इस फॉर्म में ही है ये, समझ रहे हैं। तो बस इतना करके आपको दिखा देना है। अब यहाँ पे भी एक ट्रिक होता है, टेन थाउजेंड को यहाँ पे कैसे प्राइम फैक्टराइजेशन किया गया है, आपको सीधा बहुत मेहनत करने का जरूरत नहीं होता है। यहाँ पे टेन है, मतलब टेन का मतलब क्या है, टू इंटू फाइव, आपको पहले ही बता चुके हैं, और पावर है फोर, इसका मतलब इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो टू का पावर फोर इंटू फाइव का पावर फोर। अच्छा बताइए ten to the power five का प्राइम फैक्टराइजेशन बताइए तो क्या होगा, तो आप बोलेंगे टू का पावर फाइव इंटू फाइव का पावर फाइव, ठीक है। तो ये सब ईजी चीज़ होता है। चलिए आगे यहाँ पे थ्योरम 1.6 दिया गया है, ये थ्योरम 1.5 का एकदम ऑपोजिट है, ठीक है। थ्योरम 1.5 में क्या बोला गया था कि अगर किसी का डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होता है तो उसका जो डिनोमिनेटर है उसका prime factorization two to the power n into five to the power m के फॉर्म में होगा। ये थ्योरम क्या बोलता है कि अगर किसी रैशनल नंबर का डिनोमिनेटर यानी यहाँ पे q का अगर prime factorization two to the power n into five का पावर m के फॉर्म में होता है तो इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट होगा।
ठीक है, उल्टा बात बोला जा रहा है यहाँ पे, ठीक है, एक दूसरे का। तो एक बार पढ़ लेते हैं स्टेटमेंट क्या है कि let x equal to p by q be a rational rational number, ठीक है, such that the prime factorization of q is of the form 2 to the power n into 5 to the power m। Prime factorization इस रूप में है तो हम बोल सकते हैं कि x has a decimal expansion which terminates, ठीक है। तो यहाँ पे हम आपको उसी तरीके से अंडरलाइन करके रखे हुए हैं, आप यहाँ पे जब रिवाइज करेंगे तो ऐसे ही अंडरलाइन करेंगे, ठीक है। अगर टर्मिनेट होता है मतलब इस फॉर्म में होगा, इतना देखने से आपको पता चल जाएगा। और इसमें क्या लिखा है कि अगर इस फॉर्म में है तो वो क्या करेगा, टर्मिनेट करेगा। ऐसे करके आपको लैंग्वेज याद कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक दो बात आपको और भी पता होना चाहिए, वो क्या है, देखिए अगर किसी रैशनल नंबर का फॉर एग्जांपल ये देख लीजिए आप, इसका जो डिनोमिनेटर है वन टू फाइव, इसका अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो वो इस इतना आया फाइव का पावर थ्री। तो आप सोच के बोलिए कि क्या ये two to the power m into five to the power n के फॉर्म में है क्या? तो हाँ ये बिल्कुल है, हाँ इसको हम लोग मानते हैं। क्यों यहाँ पे हम मान सकते हैं? क्योंकि यहाँ पे हम two to the power zero into five to the power three लिख सकते हैं, two to the power zero one हो जाएगा, ठीक है। तो ये उस फॉर्म में है। तो अगर किसी रैशनल नंबर का जो डिनोमिनेटर है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन सिर्फ two to the power n हो, जैसा कि इस केस में हमें देखने को मिल रहा है, सिर्फ टू का पावर भी कुछ रहने से वो टर्मिनेट कर जाता है, फाइव का पावर भी सिर्फ कुछ रहने से टर्मिनेट कर जाता है, टू और फाइव दोनों भी रहा तो क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर टू फाइव के साथ कोई और भी नंबर आ गया, फॉर एग्जाम्पल थ्री का पावर कुछ आ गया, तो वो टर्मिनेट नहीं करेगा, ठीक है। चलिए, तो इतना बात आपको समझना था। यहाँ पे यहाँ पे एक क्वेश्चन उठाते हैं, अच्छे से और समझ में आएगा। लिखा है कि without actually performing the long division, बिना डिवाइड किए आप ये फाइंड आउट कीजिए कि if nine eight seven by one zero five double zero will have terminating या फिर non terminating repeating decimal expansion, give reason for your answer. बिना डिवाइड किए आप इसको देख के बताइए कि क्या इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट करेगा या फिर टर्मिनेट नहीं करेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। जब आप इसको काटेंगे तो आप पाएंगे forty seven by five hundred, ठीक है। अब इस फाइव हंड्रेड का प्राइम फैक्टराइजेशन कर दीजिए तो आप पाएंगे फाइव का पावर थ्री इंटू टू का पावर टू। इसको फिलहाल इग्नोर कीजिए, आप सिर्फ इसका प्राइम फैक्टराइजेशन को देखिए, ये देख के बताइए क्या ये टर्मिनेट करेगा कि नहीं टर्मिनेट करेगा। तो आप बोलेंगे कि ये टू का पावर एम इंटू फाइव का पावर एन के फॉर्म में है तो ये बिल्कुल टर्मिनेट करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा yes. After simplification denominator has factor ये which is of the type ये, so it is terminating decimal. समझ गए, इजी लग रहा है। अब यहाँ पे गिव रीजन भी बोला गया था तो हम इतना रीजन दे के भी काम खत्म कर सकते हैं। ये यहाँ पे पूरा डेसिमल एक्सपेंशन इन्होंने फाइंड आउट कर दिया, ये जरूरत नहीं था, क्वेश्चन में बोला नहीं गया था, ठीक है। चलिए लेकिन फिर भी समझ लेते हैं इसको कि डेसिमल एक्सपेंशन कैसे निकालते हैं। तो यहाँ तक तो आप समझ गए हैं forty seven by five power three into two power two. अब यहाँ से लेके आपको यहाँ तक कैसे पहुँचना है, डेसिमल एक्सपेंशन कैसे निकालेंगे वो देखेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए फाइव का पावर थ्री है और टू का पावर टू है।
ये फाइव का पावर थ्री है, आप थ्री देख के आप ये समझ जाएंगे कि जो इसका डेसिमल एक्सपेंशन होगा ना वो तीन डेसिमल पे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। देखिए पॉइंट के बाद तीन नंबर है तो तीन डेसिमल प्लेसेस पे ये खत्म हो जाता है। ये हाईएस्ट पावर देख के ये बात पता चलता है। सबसे पहला पॉइंट ये आप नोट करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए कि यहाँ पे फाइव का पावर थ्री है तो आपको कोशिश करना है कि यहाँ पे टू का पावर भी थ्री हो जाए। तो यहाँ पे पहले से टू का पावर टू है, टू का पावर थ्री बनाने के लिए हमें एक और टू चाहिए, तो हमने क्या किया, ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू बाई टू, ठीक है। तो नीचे में टू का पावर थ्री हो गया और ऊपर में फोर्टी सेवन इंटू टू किया तो नाइन्टी फोर आ गया, ठीक है। अब ये फाइव टू जा कितना हो गया, टेन, तो टेन टू द पावर थ्री यानी टेन मतलब वन थाउजेंड। अब तीन जीरो है तो तीन डैश, आ, तीन डिजिट छोड़ के आप एक पॉइंट डाल देंगे, ठीक है। तो ऐसे करके हम डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट करते हैं। समझ में आए तो ठीक, नहीं आए तो अभी एक्सरसाइज में भी अच्छे से कर लेंगे, इसको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, देखिए, the decimal expansion of the rational number this one will terminate after, ये कितना प्लेसेस बाद टर्मिनेट हो जाएगा। तो अभी जो हमको बात बताए हैं उसी लॉजिक पे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए, वन टू फाइव जीरो, तो टू से सिक्स टू फाइव और फाइव से वन टू फाइव और फाइव से ट्वेंटी फाइव और फाइव से फाइव, तो टू इंटू फाइव का पावर फोर नीचे में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम इतना तो समझ जा रहे हैं कि हाईएस्ट पावर क्या है, फोर है, तो ये फोर डेसिमल प्लेसेस बाद ये टर्मिनेट कर जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। और अगर इसका हमें एग्जैक्ट बताना भी होता कि कितना वैल्यू आएगा डेसिमल में, तो हम क्या करते हैं, ऊपर नीचे क्या से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे टू का पावर हमें फोर चाहिए तो यानी टू का पावर थ्री से दोनों जगह मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, समझ रहे। चलिए यहाँ पे एक थ्योरम और दिया गया है आपके लिए, थ्योरम 1.7, काफ़ी इजी सा थ्योरम है। बोला गया है कि अगर किसी रैशनल नंबर का डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन इस फॉर्म में नहीं हुआ तो उसका डेसिमल एक्सपेंशन जो है ना वो नॉन टर्मिनेटिंग होगा। समझ ही गए, पहले बोला गया था कि अगर इस फॉर्म में हुआ तो टर्मिनेटिंग होगा, अब बोला गया कि अगर इस फॉर्म में नहीं हुआ तो नॉन टर्मिनेटिंग होगा, तो ठीक बात है। चलिए, और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, रिपीटिंग को एक और शब्द में जाना जाता है रिकरिंग, ठीक है, इस इस वक्त शब्द को भी ध्यान रखेंगे आप। तो from the above discussion, from the discussion above we can conclude that decimal expansion of every rational number is either terminating और नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है, ये कंक्लूजन निकल के आता है। चलिए अब आते हैं एक्सरसाइज पे। क्वेश्चन नंबर वन लिखा है कि without actually performing the long division, बिना डिवाइड किए आप ये बताइए कि the following rational number will have terminating decimal expansion और non terminating repeating decimal expansion. बिना डिवाइड किए बताना है, टर्मिनेटिंग होगा नॉन टर्मिनेटिंग होगा। क्वेश्चन नंबर वन से उठाते हैं, तो हमें तो दो थ्योरम यहाँ पे यूज करना है। नंबर वन, अगर इसका डिनोमिनेटर का डेसिमल एक्सपेंशन टू का पावर एम इंटू फाइव का पावर एन के फॉर्म में हुआ तो वो टर्मिनेटिंग होगा, नहीं हुआ तो नॉन टर्मिनेटिंग होगा, ठीक है, ये दूसरा थ्योरम। और एक बात और भी ध्यान रखेंगे आप कि यहाँ पे आपको पहले सिंप्लीफाई जरूर कर लेना है, ठीक है, कटेगा तो काट लेना है पहले, तब प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। दिया गया है thirteen by three one two five. तो क्वेश्चन नंबर वन का वन कर रहे हैं।
thirteen by three one two five. तो जब आप थ्री वन टू फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो आपको मिलेगा five to the power five, ठीक है। तो बताइए ये टर्मिनेट करेगा कि नहीं करेगा? तो सिंस ये किस फॉर्म में है, since prime factorization, since prime factorization of denominator is of the form, किस फॉर्म में है ये, two to the power m into five to the power n comma it has a terminating decimal expansion. तो इजी क्वेश्चन है ये, ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें। अगर यहाँ पे हमें डेसिमल एक्सपेंशन भी फाइंड आउट करने के लिए बोला जाता ना, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखते हैं हाईएस्ट पावर कितना है, फाइव है, तो हमें यहाँ पे two to the power five भी चाहिए, तो ऊपर नीचे two to the power five से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। फिर ऊपर में जो आता वो लिखते हैं और नीचे आया था ten to the power five, फिर पॉइंट में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। चलिए, तो फिलहाल हमें ये नहीं करना है, क्वेश्चन में बोला नहीं है, सिर्फ हमें टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग उतना बताना है, तो हम सिर्फ इतना ही करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर, अ, यहाँ से कौन सा करें अब, बाकी सब सेम टाइप का ही है। चलिए एक और कर देते हैं आपके लिए, क्वेश्चन नंबर फोर कर लेते हैं। चलिए है fifteen by one six double zero, तो fifteen by one six double zero. सबसे पहले तो आप देखेंगे कि ये सिंप्लीफाई हो रहा है कि नहीं, तो ये सिंप्लीफाई हो रहा है, फाइव का टेबल से काटते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन, फाइव जीरो जीरो, तो आ गया थ्री बाई थ्री ट्वेंटी। जब आप इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो आप पाएंगे थ्री ट्वेंटी का कैसे होगा, चलिए देख कर ही लेते हैं। टू से वन सिक्सटी, फिर टू से एटी, टू से फोर्टी, टू से ट्वेंटी और टू से टेन और टू से फाइव, काफ़ी बड़ा गया ये, तो three by two to the power six into five, ठीक है। तो ये भी इस फॉर्म में है, two to the power m into five to the power n इस फॉर्म में है, तो इसका भी डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट करेगा, ठीक है। अगर हमें डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट करना भी होगा तो हम कैसे करेंगे, ऊपर नीचे यहाँ पे हाईएस्ट पावर कितना है सिक्स, तो ऊपर नीचे यहाँ पे, यहाँ पे फाइव का पावर सिक्स चाहिए हमें, तो फाइव का पावर वन तो ऑलरेडी है, तो फाइव का पावर फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे, ठीक है, और उसके बाद काम कर लेंगे। तो फिलहाल हमें ये नहीं करना है, इसमें दिमाग नहीं लगाते, इंटू फाइव था। चलिए तो यहाँ पे ऐसे करके आप बाकी भी कर लेंगे, जिसमें डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स कर दीजिएगा, हेल्प कर देंगे वहाँ पे, और हो सके तो टेलीग्राम चैनल में भी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे भी आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा इसका। चलिए आगे मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू में लिखा है कि write down the decimal expansion of those rational numbers in question number one above which have terminating decimal expansion. तो क्वेश्चन नंबर वन में जिसका जिसका टर्मिनेटिंग आया था ना, उसका डेसिमल एक्सपेंशन भी फाइंड आउट कीजिए बोला गया है।
तो यहाँ पे हमने देखा इसका टर्मिनेटिंग आया और इसका भी टर्मिनेटिंग आया, दो क्वेश्चन ही हमने किया था तो दोनों का टर्मिनेटिंग आया था। तो उसका बोला है डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट कीजिए, तो कर लेते हैं यहाँ पे। चलिए, तो यहाँ पे ये लाइन को हटाना पड़ेगा अभी फ़िलहाल, क्वेश्चन नंबर टू चल रहा है अब, हाँ इसको हटा देते हैं। चलिए, तो यहाँ पे डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट करने के लिए two to the power five by two to the power five से मल्टीप्लाई कर दिए, तो थर्टीन इंटू ये हो गया थर्टी टू, नीचे हो गया ten to the power five, तो थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स कैरी टू, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन और two forty one by ten to the power five. Five है मतलब फाइव डेसिमल प्लेसेस पे ये एंड होगा, तो फोर वन सिक्सटीन डिजिट हो गया और दो डिजिट डालिए और एक पॉइंट डाल दीजिए, यही हो गया इसका आंसर। ठीक है, इसका भी कर लेते हैं। यहाँ पे इंटू करना होगा किससे, फाइव का पावर फोर, सॉरी फाइव का पावर फाइव बाई फाइव का पावर फाइव से, काफ़ी बड़ा मल्टीप्लिकेशन होगा। थ्री इंटू फाइव का पावर फाइव कितना होता है, फाइव का पावर टू मतलब ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव का पावर टू मतलब ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, तो ये हो गया six two five into five, twenty five carry two, twelve का two carry one, three one two five आ रहा है। और फिर इंटू थ्री भी है तो इंटू थ्री करते हैं, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन का five carry one, six one seven, three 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 ज़ा नाइन, तो ये आ रहा है मेरा nine three seven five by नीचे क्या होगा ten to the power six. ठीक है, तो सिक्स से मतलब सिक्स प्लस बार टर्मिनेट करेगा तो नाइन थ्री सेवन फाइव चार डिजिट हो गया और दो ठो जीरो डालिए और वन डाल दीजिए और जीरो डाल दिए, ये हो गया आंसर हमारा। ठीक है, तो ऐसे करके जिसका जिसका टर्मिनेट आएगा वैसका उसका फाइंड आउट कर लेना है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला गया है कि the following real numbers have decimal expansion as given below. कुछ नंबर्स का डेसिमल एक्सपेंशन दिया गया है। ठीक है, तो in each case decide whether they they are rational और नॉट। बताना है कि ये सब रैशनल नंबर है कि इरेशनल है, और अगर रैशनल है और पी बाई क्यू के फॉर्म में है तो what can you say about the prime factors of Q. Q का प्राइम फैक्टर्स के बारे में आप क्या कह सकते हैं? तो चलिए ये आप ही बताइए, बताइए ये क्या रैशनल है कि नहीं है। तो चूंकि ये टर्मिनेट कर जा रहा है तो ये हो गया रैशनल नंबर। ठीक है, इसका जब पी बाई क्यू फॉर्म निकालेंगे तो चूंकि ये टर्मिनेट कर रहा है इसका मतलब क्यू का जो प्राइम फैक्टर होगा वो क्या होगा, two to the power m into five का पावर एन के फॉर्म में होगा। तो पूछा गया था कि what can you say about prime factors, यानी इसका जो प्राइम फैक्टर्स होगा वो सिर्फ टू और फाइव होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू बताइए ये क्या है, टर्मिनेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? टर्मिनेट तो नहीं कर रहा है, डॉट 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 है तो मतलब ये चलता चला जाएगा। क्या ये रिपीट कर रहा है, वन टू जीरो फिर वन टू डबल जीरो फिर वन टू ट्रिपल जीरो फिर वन टू चार ठो जीरो, तो रिपीट भी नहीं कर रहा है, तो ये रैशनल नंबर नहीं है, ये क्या है, इरेशनल नंबर है। ठीक है, तो इरेशनल नंबर है तो पी बाई क्यू का फॉर्म का एक्सप्रेस करने का बात ही नहीं उठता है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, आ, ये जो साइन है ना ऊपर जो एक बड़ा सा बार दिख रहा है आपको, इसका मतलब है रिपीट होना। इसका मतलब है four three point one two three four five six seven eight nine, फिर one two three four five six seven eight nine, फिर वन टू थ्री, ऐसे रिपीट होता जाएगा ये, ठीक है। तो ये है नॉन टर्मिनेटिंग लेकिन रिपीटिंग है ये, तो ये तो रैशनल नंबर हो गया, समझ गए, ये तो रैशनल नंबर है। इसको जब हम p बाई क्यू फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे तो q का प्राइम फैक्टर क्या होगा, चूंकि ये नॉन टर्मिनेटिंग है तो q का जो प्राइम फैक्टर होगा will not be of the form two to the power m into five to the power n, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा नंबर भी होगा, तो यही होगा इसका आंसर, ठीक है। तो बस इसी के साथ ये चैप्टर एंड हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। और वीडियो एंड करने से पहले एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, आप ये देख पा रहे हैं, इसका आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। आपको एच सी एफ फाइंड आउट करना है और एल सी एम फाइंड आउट करना है। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा दिमाग लगा के कोशिश कीजिए, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए, ठीक है। और वीडियो में अगर, पूरे चैप्टर में अगर कोई भी डाउट आया है तो बेझिझक कमेंट सेक्शन में पूछिए, टेलीग्राम चैनल पे आ जाइए, ठीक है, वहाँ पे आपको और भी बच्चे मिलेंगे, वो सब आपको हेल्प करेंगे। चलिए फिर एंड करते हैं, और आप भी चाहे तो किसी का हेल्प कर सकते हैं। चलिए फिर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और चैनल पर और भी बाकी सारे कंटेंट है, बाकी सारे सब्जेक्ट्स के, आप उनको देखिए, जरूर आपको वहाँ से हेल्प मिलेगा। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.